नमस्कार, मैं विपिन तिवारी और आज हमारे साथ हैं एक बहुआयामी प्रतिभा के धनी Kiran Chukkapalli Ji.
नमस्ते।
अब किरण जी का जो परिचय है तो विस्तृत परिचय किरण जी ही देंगे, बट मैं थोड़ा सा ब्रीफ में अगर परिचय दूं तो किरण जी एक औद्योगिक परिवार से आते हैं। परिवार का खुद का बिजनेस है, उद्योग धंधे हैं, लेकिन उस क्षेत्र में इनका मन लगा नहीं और इन्होंने समाज सेवा और अध्यात्म की ओर अपना एक नई जीवन यात्रा शुरू कर दी। इन्होंने ट्राइबल क्षेत्र में जनजातीय समाज के बीच में काम किया। इन्होंने पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से विस्थापित होकर आए हिंदू परिवारों के लिए काम कर रहे हैं, योग के लिए काम कर रहे हैं। अमेरिका, यूरोप जैसे कई देशों की यात्रा कर चुके हैं जहाँ योग की शिक्षा देते हैं। तो परिचय ही बहुत व्यापक है। तो शुरुआत किरण जी से करते हैं। अपने जीवन की शुरुआत और परिवार के परिचय से ही शुरू करते हैं यात्रा।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद विपिन जी, बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ आके। और मेरा हिंदी अभी ये काम के लिए मैंने हिंदी सीखा है, हम तो आंध्रा से है, पर थोड़ा इधर उधर आप जितना शुद्ध बात नहीं कर सकता हूँ, पर एक दिन ज़रूर बात करूँगा। तो हाँ जी, मैं आ, आ, अभी बहुत सारा ट्राइबल का साथ मैंने बहुत सारा काम कर चुका हूँ। वहाँ पे मैंने सात आठ साल मैंने गिरिजन प्रांत में ही रह के आंध्रा उड़ीसा बॉर्डर में, जहाँ पे लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज़म जो जो बहुत ज़्यादा रहता था, तो वहाँ पे मैंने जितना भी मेरा ज़िंदगी में योग से, वेद से, उपनिषद से और भगवत गीता पढ़ के, आसना करके, प्राणायाम करके जितना भी मेरा फोकस और जितना भी मैंने ज्ञान भगवान ने मुझे दिया था, तो वो सब को एक्सपीरियंस करने के लिए, वो सबको ऑन ग्राउंड में लाने के लिए आ, मैंने वो काम वहाँ पे काम शुरू किया था। और उसके बाद मैंने तैयार कर दिया कि स्पिरिचुअलिटी और सर्विस में ही आ, मुझे बहुत खुश लगता है, आ, और बस उसी रास्ते में मैं निकल पड़ा हूँ। और फिर वहाँ पे काम गिरिजन प्रांत में जो ट्राइबल एरिया में आदिवासियों का पास साथ जो काम, अभी क्या है कि जो भी काम हम शुरू करते हैं, हम एक जैसा हम बोलते हैं वैराग्य, वैराग्य मतलब ये नहीं होता है कि सब कुछ छोड़ के चला जाना। वैराग्य मतलब ये होता है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी को अच्छा सा निभा के उसके बाद वो खुद उसका पैर में खड़ा करके उसके बाद और आगे जाना, वो होता है हमारा योग में इसमें। तो वहाँ पे मेरा ज़रूरत नहीं है इतना, तो उस इसीलिए वहाँ पे टीम को अच्छा सा मजबूत बना के वो खुद आदिवासियों ही वो ऑर्गेनाइजेशन वहाँ पे चलाता है। फिर उसके बाद मैंने अभी हिंदू शरणार्थी के लिए मेरा समय देने के लिए पिछले चार पाँच साल से मैंने लगातार काम कर रहा हूँ।
अच्छा, अपना जो प्रारंभिक जीवन है, परिवार का जो है और कैसे ऋषिकेश की यात्रा शुरू हुई, कैसे ये सारा शिविर हुआ, तो थोड़ा सा परिवार का एक परिचय एक बार दीजिए।
हाँ जी। नहीं, हमारा परिवार जैसा you know जो भी काम है, बिजनेस में है, अलग अलग दिन में है, परिवार जो भी कर रहे हैं वो उससे क्या मैं ऐसा नहीं बोल सकता हूँ कि वो कुछ अच्छा है गलत, वो ऐसा कुछ भी नहीं है, उसमें मेरा इंटरेस्ट नहीं है, ऐसा कुछ भी, ऐसा भी कुछ भी नहीं है। बस मेरा जब से मैं छोटा हूँ, जैसे छः सात साल से हूँ, जब भी मैं एक स्वामी विवेकानंदा जी को देखेंगे, नहीं तो अल्लूरी सीताराम राजू का एक कभी चित्रपट देखेंगे, उसके बारे में पढ़ेंगे, तो मेरा अंदर जो खुश होता था, मेरा अंदर तो जान आता था, वो किसी और चीज़ में मुझे इतना नहीं लगता था। जो भी मैं क्रिकेट खेलता था और पढ़ाई करता था, you know जो भी हम करते थे वो सभी मैं खुश था, हमेशा खुशी था। पर जब वो वो भगवा को देखा और वो योग के बारे में जैसा वो डिसिप्लिनली काम किया और जैसा उन्होंने सेक्रीफाइस किया, तो वो मुझे बहुत प्रेरेपित करता था जब से मैं छोटा हूँ। पर वो बात किसी को बोल नहीं पाता था क्योंकि कोई भी ऐसा मेरा ज़िंदगी में नहीं है। और तो किसी से भी बात करेंगे तो मुझे डर लगता था कि वो हंसेंगे, वो हम मुझे सोचेंगे कि मैं पागल हूँ, क्या बात कर रहे हैं, अब आप तो you know दूसरा रास्ता में चलना चाहिए, तो ऐसा होता था। पर हमारा माता जी और मैं बहुत क्लोज़ हूँ, मेरे मेरे माँ और मैं बहुत क्लोज़ हूँ। मैं इसीलिए सबको बोलते रहता हूँ कि मैं किचन में ही बड़ा हुआ, क्योंकि हमेशा मैं उसके पीछे पीछे चलता हूँ। तो उनको पता है, आ, तो उन्होंने बस मुझे हेल्प किया। उन वो आ, साईं बाबा का कुछ कीर्तन में उसमें संग आ, हमारा जो उसमें जाते थे, आ, तो वहाँ पे उनको जो भी परिचय है उसके तरफ से मुझे एक, जब मैं थर्टीन हूँ उस समय जो समर हॉलीडेज़ होता है स्कूल का, उस समय एक फोर्टी डेज़ के लिए शिविर के लिए मुझे एक आश्रम में ऋषिकेश में भेजा था। तो वहाँ पे मैंने योग का पहली बार महसूस किया। उसके बाद तो बस वही मेरा जीवन हो गया आगे आगे। पर वैसा नहीं है कि एक दिन में रात को ऐसा हो गया। तो वो भी एक सात आठ साल में इधर आता था और you know normally मेरा फ्रेंड्स के साथ स्कूल सब सब कुछ चलता था। पर क्या है कि उस समय भी मैं जैसा किसी को कुछ नहीं बोल सकता था क्योंकि समझ में नहीं आता था किसी को। तो मैं उनका लाइफ भी एक्सपीरियंस करता था और मेरा मन में तो हमेशा राम राम ही जब चलते रहता था और योग सीखने के लिए ही मन करता था। तो जब मेरा थोड़ा उन्नीस बीस साल हो गया तो मैंने तैयार कर दिया कि अभी से इस रास्ते में ही आगे आगे जाएंगे।
अपना शिक्षा वगैरह कहाँ हुआ और कैसे हुआ?
तो पूरा पूरा मेरा आ, मैंने आ, स्कूल में मैंने बचपन से ही आंध्रा में पढ़ाई किया, उसके बाद ऋषिकेश में योग किया, योग का पाठ किया बहुत सारा, और फिर वहाँ से मैंने केरला में कलरीपायट्टू सीखा। तो आ, बहुत सारा मैंने हिमालय बहुत घूमा मैंने और अलग अलग गुरुओं के साथ आ, मैंने काम सीखा है। और जो क्या बोलता, वाराणसी में मैंने वेद का पाठ किया है। तो ऐसा अलग अलग जगह में जहाँ पे जो मिलता था ऐसा पता नहीं चला कि, क्योंकि मैं हमेशा सेवा करता था। जब मैं आश्रम में रहता था तो मैं मंदिर भी क्लीन करता था, बाथरूम भी क्लीन करता था, और कभी ऐसा कुछ ईगो नहीं रहता था मेरे को कि मैं ये क्यों करूँ वो क्यों करूँ। गुरु के लिए सेवा के लिए हमेशा रेडी रहता था। तो मुझे एक रुपए और एक पैसा कुछ भी देने, you know, अभी तो एकदम इतना कमर्शियल लगता है ना आश्रम जाने के लिए, जो भी सब कुछ पैसा, पर मुझे कलरीपाइटू या ये सब बहुत बहुत, आई मीन कुछ भी मैंने खर्चा नहीं किया, बस प्यार से उन्होंने मेरे को वो ज्ञान बांटा था और उसी में मैंने सेवा भी सीखा था। तो मैं बस उसी में मेरा फोकस है अभी पूरा।
अच्छा, यहाँ पे दो चीज़ें एक बार देखेंगे तो जो आपका आंध्र प्रदेश में शिक्षा हुआ वो कहाँ पे, विशाखापत्तनम में?
हाँ जी, गुंटूर, ओंगोल, ऐसा अलग अलग जगह में। हाँ हाँ जी, हाँ जी, मेरा क्योंकि मेरा हाँ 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 विशाखापट्टनम में भी किया मैंने, और विजयवाड़ा में भी किया, गुंटूर में भी किया, और कंदकूर बोल के हमारा माता जी वहाँ से आता है प्रकाशम डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ पे भी मैंने पढ़ाई किया।
अच्छा अच्छा, विशाखापत्तनम में फिर अच्छा अच्छा।
हाँ जी, मैंने पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा किया, आप इसी में एंटरटेनमेंट और जर्नलिज्म में किया था, मुंबई से किया था मैंने।
अच्छा अच्छा, तो अपनी पढ़ाई कहाँ तक पूरी हुई? अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
अच्छा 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 अच्छा। तो फिर जो अपना ऋषिकेश की यात्रा जाते रहे आते रहे, तो इस ऋषिकेश के अनुभव के बारे में थोड़ा सा और विस्तार से बताइए।
ऋषिकेश का अनुभव तो आ, वो वहाँ पे क्या होता है कि वो जो एनर्जी है वो अलग ही होता है। जैसा अभी सुबह सुबह आप कभी भी ऋषिकेश जाएंगे तो साढ़े पाँच बजे बस आप कुछ भी नहीं कर कुछ भी करने का ज़रूरत नहीं है, आप योग मत करो, कुछ भी मत करो, बस ऐसा वॉकिंग करो गंगा माई का पार। जो हवा आता है सुबह सुबह वो बस हमको पहला क्लीन कर लेता है, तो वो मुझे बहुत खुश देता था।
अच्छा अच्छा। हम्म
और मैं हमेशा यही बोलता हूँ कि मेरा ज़िंदगी में कुछ डर ही नहीं है मेरे को अभी, क्योंकि मेरा ज़िंदगी में सबसे कीमती और सबसे खुश समय वो था जब मैं बस पत्थर में पत्थर के ऊपर बैठ के बस ध्यान करता था और वहीं पे मैं you know Ganga माई का पार रहता था।
हम्म हम्म,
वो तो मेरे से कोई नहीं छीन सकता, तो वो मुझे बहुत खुश देता था।
जी जी जी।
तो और उसके बाद जो ज्ञान हमने सीखा है, जैसा मैंने रुद्रप्रयाग के ऊपर मैंने आ, बहुत सारा ट्रेनिंग किया था वहाँ पे, जो आठ आठ नौ महीना वहाँ पे रहा था ऊपर बहुत। तो वहाँ पे हमारा हमारे गुरु के साथ हम एक तीन भाई रहते थे, तो हम जितना भी योग साधना करते थे हम भिक्षा करते थे। You know मेरा मेरा टाइम तो ट्यूसडे एंड थर्सडे था, तो भिक्षा के लिए जाते थे। वहाँ पे छोटा छोटा गांव में भी जो प्यार देता है, उनका पास खुद कुछ नहीं है, पर हमेशा साधु के लिए जो भी आता है उनके लिए वो कुछ ना कुछ बगल में रखता है। जो वो मुझे बहुत प्रेरित किया था, क्योंकि मुझे वो देख के ऐसा लगता था कि अभी सब लोग सोचता है कि पूरा सेटल होके फिफ्टी इयर्स के बाद आ, सेवा में जाएंगे, जो भी हमारा पास एक्स्ट्रा होता है वैसा सोचता था। मुझे लगता था ये इनका पास कुछ भी नहीं है, फिर भी ये देने के लिए तैयार है, अभी क्या, क्या किसके लिए मैं वेट करूँ सेवा करने के लिए। तो वो बहुत प्रेरित हुआ था। उसके बाद हमारा गुरु जो है वहाँ पे, तो हम योग सीखने के बाद मैंने बाहर आ गया, फिर आदिवासियों के साथ काम कर रहे थे, तो वापस मैं चले गया था एक बार उनका दर्शन करने के लिए।
अच्छा। हाँ हाँ।
तो दर्शन करने के लिए मैं गया था अराउंड चार बजे ऐसा गया था, तो वहाँ पे तो बहुत जल्दी रात हो जाता है।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ।
तो उन्होंने मुझे देखा, मैंने आशीर्वाद लिया उनका। फिर आ, मैं मुझे मैंने मुझे पूछा था कैसा बच्चा, सब नॉर्मली बात किया था। उसके बाद उन्होंने बोला था क्या काम है अभी, तो मैंने बोला था कुछ नहीं गुरुजी, बस आपको सेवा करने के लिए, आपके साथ थोड़ा दिन बिताने के लिए मैंने आया हूँ। तो उन्होंने पहला शब्द यही बोला था, आपका समय और मेरा समय दोनों क्यों बर्बाद कर रहे हैं, जो भी मैंने आपको सिखाना था मैंने सिखा दिया, आप हमारा हिंदू और भारत के लिए काम करने के लिए आप तैयार कर दिया और आप निकल गया, तो यहाँ आके समय क्यों बर्बाद कर रहे हैं, मेरा कपड़ा मैं धो सकता हूँ, मेरा काम मैं कर सकता हूँ, आप जाके सेवा में रहो। तो ये ऐसा एक you know उस समय मुझे बहुत ऐसा लगा था, बहुत हेवी लगा था, इतना क्या ज़रूरत है, मैं इतना दूर आया, दो दिन तो you know रह सकता हूँ। पर उन्होंने मुझे वैसे वैसे भिजा दिया। मैं पर उसमें उसी से मैंने ये डिटैचमेंट, वैराग्य का बहुत सारा ऐसा सीखा है। लाइव एग्जाम्पल्स बता रहा हूँ मैं आपको। तो वो जितना भी मैंने वो सीखा है, उसके बाद मैंने जैसा एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल बता के इसको मेरा तरफ से मैं ख़त्म करूँगा कि मैं सुदोराम बोल के एक जगह है, ये उड़ीसा में है, ये बहुत ऊपर पहाड़ है, बहुत ऊपर।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म।
तो वहाँ पे कोई मुझे सपोर्ट नहीं करता था, मैं बहुत यंग था और मैं मुझे वहाँ उसका भाषा भी इतना ठीक से नहीं आता था और पूरा आदिवासी था और वहाँ पे बहुत सारा नक्सल और क्रिश्चियन मिशनरीज काम करते थे, तो उनको समझ में नहीं आता था ये कौन है क्या है, तो इसीलिए ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिलता था। तो मैं क्या करता था, गूगल अर्थ में जाके गूगल अर्थ में विलेजेस को फाइंड आउट करके यहाँ कितना विलेजेस है, कितना घर है, वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी नहीं रहता था उस समय, तो सोलार लाइट देने से देने से मेरा काम शुरू किया था मैंने पहला।
अच्छा। ओके।
तो वो गांव जाने के लिए मेरा प्लान किया, वो बहुत एक चार घंटा का रास्ता था पहाड़, तो मैंने सुबह आठ बजे को स्टार्ट किया, बारह बजे तक जाना था, एक बजे तक ख़त्म करके शाम तक वापस आना था, ये प्लान था मेरा। पर जब तक मैं वहाँ गया तो मैं पता नहीं वो फॉरेस्ट में कहीं कहीं गुम हो गया, और जब तक मैं वहाँ पे गया तो तीन चार बज गया। तो अभी मैं वापस आने के लिए कहीं बीच में, फॉरेस्ट के बीच में अंधेरा हो जाएगा, तो मेरा कोई एक्सपीरियंस नहीं था, मैं तो एकदम इन इल एक्सपीरियंस था, तो मैं उसी गांव में स्टक हो गया।
हम्म हम्म हम्म, अच्छा अच्छा।
तो आपको बताऊं कि उस गांव में एक घर में भी मुझे अंदर आके रहने के लिए नहीं बोला था, क्योंकि इतना रिजिडिटी रहता था वहाँ पे, समझ रहे ना।
अच्छा हम्म हम्म।
तो पानी नहीं था मेरे पास, कुछ भी नहीं था, और पूरा रात मैंने हिमालय में उस समय इतना इतना स्नेक्स नहीं रहता है, सांप नहीं रहता है, पर इस साइड बहुत ज़्यादा रहता है, तो मेरे को स्नेक से डर था बहुत उस समय।
अच्छा। अच्छा।
तो छोटा भी रात, वो एक रात पूरा मैंने एक टैमरिन ट्री का बैठ के ऐसा ऐसा बैठ के गुजारा था। थोड़ा एक हवा से एक लीव पत्थर इधर उधर जाएंगे तो मैं सोचता था वो सांप है, इमेजिनेशन में ज़्यादा डरता था सच सच छोड़ के, इतना डर डर के पूरा रात रहा था मैंने। फिर ऊपर उठ के मैं आ, सुबह जब भी सनराइज़ हो गया तो मैं वापस आने के लिए शुरू किया। तो मुझे मेरे अंदर बहुत ये था कि बहुत एंग्री था मैं। अरे मैं आया यहाँ पे, मेरे को कुछ हो गया तो मेरे पेरेंट्स को पता चलने में भी तीन चार दिन लगेगा, क्योंकि मैंने किसी को बोल के नहीं जाता था, क्योंकि कोई नहीं भेजता था मुझे वहाँ पे। तो इन्होंने कहीं एटलीस्ट बुलाया भी नहीं अंदर, ये मेरा केयर भी नहीं करता है। ऐसा सोचते सोचते ना बहुत बहुत ये अंदर से गुस्सा आया था। फिर उसी गुस्सा से मैं शाम तब तक बीच में you know नीचे तक आ गया। तो तब तक मैंने ये वेद में जितना भी मैंने पढ़ा है तो उसमें एक हमारा भगवत गीता में एक होता है कि मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्ण सुख दुखदाः आगमा पाइनो अनित्य तांसि तीक्षस्व भारत। इसका मतलब होता है शीतल और उष्ण, जो विंटर समर है, एक एक के पीछे एक फॉलो करते रहता है, ये आते जाते रहता है, ये अनित्य है ना। तो जो भी इस ऐसा ही सुख दुख भी है जैसा विंटर समर है, तो जो भी आ रहा है इसमें बैलेंस में कौन रह सकता है वही योग के लिए रेडी है। ये इसका मतलब है, कृष्ण जी बताता है। तो वो मुझे याद आया था, तो मैंने बोला मैं अभी बैलेंस क्यों निकल रहा है मेरा, मेरा बैलेंस नहीं है, मैं तो गुस्सा में हूँ, मैं तो क्रोध में हूँ, क्यों आ रहा है ये? तो वो सोचा तो मुझे पीछे एक पर स्टेप एक स्टेप पीछे जाए तो क्लैरिटी ये था कि मेरा अंदर ईगो था बहुत, मैं कुछ करने के लिए इन लोग के पास आया और ये मेरे लिए कुछ भी नहीं कर रहे, घर में भी नहीं बुला रहे, पानी भी नहीं दे रहे, उससे वो क्रोध आया था। तो वो तो योग में अलाउड ही नहीं है।
ये तो अलावा ही नहीं है।
तो ऐसा एक्सपेरिमेंटली जो हमारा गुरु वहाँ पे डिटैचमेंट सिखाया वो यहाँ पे मैंने सीखा। मैंने जब तक नीचे आ गया मेरा एकदम क्लैरिटी आ गया था कि नहीं है, मैं यहाँ आया था सोलार लाइट देने के लिए, मैं वो दे ही दे के ही जाऊँगा, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता वो ले रहा है या नहीं ले रहा है, वो मेरे को कुछ दे रहा है या नहीं, वो फ़र्क नहीं पड़ता। तो वैसा मेरा काम शुरू हुआ था। तो जैसा मैं एग्जाम्पल एक बता रहा हूँ कि योग ने जो सीखा है वो ऑन ग्राउंड कैसा वो हेल्पफुल हुआ है मेरा ज़िंदगी में। उसके बाद मैंने कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा, कभी डबल डबल थॉट नहीं था, मुझे फ़र्क ही नहीं पड़ता कौन क्या दे रहा है नहीं दे रहा है, प्यार दे रहा है प्यार नहीं दे रहा है, फ़र्क ही नहीं पड़ता। अभी वो वही गांव में जहाँ पे मुझे पानी भी नहीं मिलता था, अभी हमारा फाउंडेशन डे होता है सितंबर सेवनटीन को मेरा जो जन्मदिन है, ऐसा ऐसा हो गया कि उस दिन पूरा आके मिलते थे, वैसा वैसा वो इतना बड़ा हो गया अभी कि तीन चार हज़ार लोग आते हैं हमारा गांव, मैं जो गांव में रहता था, बस आशीर्वाद देने के लिए, कोई ट्रांसपोर्ट नहीं है, कुछ भी नहीं है वहाँ पे, फिर भी वही आदिवासी लोग आते हैं, इतना प्यार अभी देता है।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। अच्छा। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल ट्रांसफॉर्म हो गया।
ट्रांसफॉर्म हो गया क्योंकि उन्होंने देखा है, काम देखा है।
हम्म।
तो मैंने सोचा इससे मतलब ही नहीं है, वो जो आते रहता है जाते रहता है, बस नो आज, आज आशीर्वाद इतना मिल रहा है वही उसी जगह में। तो वो उसका पूरा मेरा गुरु और सब योग ने ही सिखाया मैंने, उतना ही बोल सकता हूँ।
अच्छा, आंध्रा से ऋषिकेश, ऋषिकेश से उड़ीसा, फिर केरल कैसे जाना हुआ?
हम्म। सो कलरीपायट्टू सीखने के लिए, आ, क्योंकि ये क्या होता है, योग जो है, योग में आ, बहुत सारा कला है। अभी कलरीपायट्टू हम नाच, नृत्य जो होता है, म्यूज़िक जो होता है, हाँ, सब कुछ योग के अंदर ही आता है। इसीलिए तो शिव शिव जी जो नटराज भी है ना, तो सब कुछ सीखना पड़ता है।
हम्म
और कलरीपायट्टू जो ऐसा एक आर्ट है जो मदर ऑफ मार्शल आर्ट्स बोला जाता है।
हम्म
तो जो भी कुंफू है, जो भी जितना भी मार्शल आर्ट्स है, वो इन्हीं से प्रेरित होके उसका खुद का फॉर्म बना है। बोध गया जो हमने you know बहुत सारा मूवीज़ भी है उसके ऊपर, तो बोधि महाराज जो गया है, तो वो हमारा जिम्मेदारी है एक योगी का तरफ से कि सब कुछ आर्ट्स में थोड़ा थोड़ा एटलीस्ट you know अच्छा सा सीखने के लिए।
हम्म
तो वैसा गया था और फिर मुझे थोड़ा अच्छा भी लगा था बहुत वो, और फिर मैंने बहुत अभ्यास किया, अभी भी करता हूँ हर दिन मैं वो प्रैक्टिस।
अच्छा अच्छा।
हाँ जी,
फिर वहाँ से काशी बनारस कैसे जाना हुआ?
वही सेम स्क्रिप्चर सीखना था। तो काशी वाराणसी वो सब अब क्या है कि अभी चार ये हिंदू शरणार्थी का काम करने से पहले भी, शुरू करने से पहले भी हर साल मैं तीन महीना सीखते सीखते मैं घूमता था, कभी वाराणसी, कभी वहाँ, कभी यहाँ।
अच्छा अच्छा अच्छा। हम्म
सीखने के लिए तीन चार महीना एक साल में मैं देता था। स्पेशली वहाँ पे अरकू में जो है, जहाँ पे हम काम करते थे, जब भी हमको समर हॉलीडेज आते थे तो हम मैं निकल जाता था, क्योंकि आ, उस समय जब मैं थर्टीन टू ट्वेंटी उस एज में जो है वो कंफ्यूज कंफ्यूज सीखा था, उतना क्लैरिटी नहीं था, ये करना है वो करना है क्या करना है मुझे समझ में नहीं आता था।
अच्छा।
और अभी उसके बाद जो क्लैरिटी आया उससे सीखने में और बहुत सारा मैंने सीखा है।
अच्छा एक चीज़ और <clears throat> हम आगे भी बढ़ेंगे, उससे पहले थोड़ा सा एक, जब एक परिवार से, एक बिजनेस परिवार से, औद्योगिक परिवार से आते हैं, फिर वहाँ से संन्यास की तरफ, अध्यात्म की तरफ अपना रुझान हो गया, तो क्या परिवार से प्रेशर भी आया कि पारिवारिक जीवन में आए उसमें लेकर के उनको आगे?
हाँ जी, वो तो अभी भी रहता है <laughs> हमेशा रहता है, वो कभी वो कभी गिव अप नहीं करते, और पर वो प्यार से करता है।
अच्छा अच्छा।
आ, और हमारा माता जी जैसा मैंने बोला बहुत सपोर्ट करती है।
अच्छा अच्छा।
आ, बहुत सारा प्रेशर जो जितना भी मेरे ऊपर आना है वो पूरा ज़्यादा तरफ उन्हीं वो खुद खींच के मुझ मेरे ऊपर नहीं आने देता है। और मैं घर भी ज़्यादा नहीं जाता हूँ। मैं अभी चार साल में पता भी नहीं कितना बार मैं गया हूँ। मैं अभी अभी जब न्यूयॉर्क में था तो मेरा दोस्त आए थे, हम हम सब मिले थे डालस में भी, तो हम बस है ना ऐसे ही बैठ के काउंट कर रहे थे, आ, इतना घूम रहे, कहाँ कहाँ घूम रहे तू।
अच्छा अच्छा।
तो हमने काउंट किया था, तो हर जून में मैं यूएस जाता हूँ योगा वर्कशॉप्स कराने के लिए। तो जून से जून तक एक साल में मैंने 112 घर बदला था।
अच्छा।
तो मतलब हर तीन रात में अलग अलग जगह में, वो रेफ्यूजी कैंप में हो सकता है, वो योग सीखने समय किसी का घर में रह सकता है, कुछ भी हो सकता है वो। क्योंकि मैं हमेशा योग जब भी अभी अब यहाँ पे दिल्ली में भी मैं रेफ्यूजी कैंप में ही रहता हूँ, तो ऐसे ही कहाँ पे भी हो मैं लोग के साथ ही रहता हूँ, उन्हीं के साथ रहने के लिए मुझे अच्छा लगता है और रिलेशन भी बिल्ड होता है हमारा उसके साथ, और मुझे सुनना बहुत अच्छा लगता है उन जो भी उनका प्रॉब्लम्स है, तो इसीलिए मैं घर बदलते रहता हूँ।
हम्म
और लोग के साथ रहता हूँ मैं। तो ऐसा 112 घर मैंने एक साल में बदला है। तो इस इतना बिजी स्केड्यूल में वो सब प्रेशर लेने का आ, अभी समय भी नहीं है।
<laughs>
और हमारा माता जी बहुत सपोर्ट करती है।
जी जी।
जब भी मैं अभी जैसलमेर में हम घर बनवा रहा था हमारा हिंदू शरणार्थी के लिए, तो उनको पता था कि अभी घर बन रहा है तो ज़्यादा समय मैं एक जगह में रहने वाला हूँ, तो वो खुद विशाखापट्टनम से जैसलमेर आके हमारे साथ समय बिताई।
हाँ। अच्छा अच्छा।
बहुत सपोर्ट करती है ऐसा। जब मैं एक छोटा हट में रहता था अरकू वैली में, इतना छोटा था कि आप अंदर भी नहीं जा सकते, आप घुस ऐसा ऐसा बेंड होके अंदर जाना पड़ता था।
हम्म, अच्छा अच्छा।
वहीं पे आके मेरे साथ बहुत महीना महीना रहती रहती थी, तो ऐसा बहुत सपोर्ट करती है मेरे लिए।
जी। तो ये अध्यात्म की यात्रा चल रही थी अलग अलग जगहों पे, इसमें फिर अचानक वो विदेश यात्राएँ कैसे शुरू हो गई?
नहीं, विदेश यात्रा तो भारत आ, में जितना भी काम है तो वो सब सस्टेन करने के लिए, और मुझे हमेशा ऐसा लगता है कि जो भी ऑलरेडी जैसा अभी हमारा संघ है, वीएचपी है, बहुत सारा you know इतना सारा ऑर्गेनाइजेशन सेवा है, बहुत सारा है, तो मुझे ऐसा लगता है कि एक ऐसा एक सिस्टम बनाना है जो ऑलरेडी जितना भी सपोर्ट हमारा अंदर आ रहा है उससे हटके और नया लोग और नया इकोनॉमी हमारा हिंदू कॉजेस के अंदर आना चाहिए, ऐसा मुझे लगता था हमेशा।
हम्म, जी जी।
तो और आ, हमारा गुरुजी मानता हूँ मैं, और हमारा मार्गदर्शक है स्वामी विज्ञानंद जी है, उन्होंने भी मुझे वही बोला था जब उनसे पहले मैंने मिला था, तो उन्होंने बोला ये है, ये हमको नया मनी नया ये सब कैसा हमारा अंदर लेके जाएंगे, लेके आएंगे, उसके उसी के आधार पर आ, हमारा सक्सेस फ्यूचर में होगा बच्चा, ऐसा बोला था मुझे।
हम्म, अच्छा अच्छा।
तो वो मेरा एग्जैक्टली सिंक हो गया था। तो उसके बाद मैंने सोचा चलो अभी भारत के लिए इतना सारा विदेश में इतना सारा प्यार रहता है, अभी हमारा आप बीजेपी मोदी जी का कैंपेन्स देखो इतना प्यार देता है, तो मैंने सोचा उनको योग भी दे दे और उसके बगल उसके हिसाब से जो भी मुझे मिलता है, भिक्षा मिलता है, वो आके मैं सपोर्ट कर सकता हूँ। ऐसा शुरू हुआ था। विदेश जाने का मतलब एक ही था कि योग सिखाने के लिए और जितना भी भिक्षा मिलता है वो वापस लाने के लिए। ऐसा वो अभी बढ़ गया है। पर पहला ही मैं जब आंध्रा में काम करता था, हमारा बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है TANA, Telugu association of North America बोल के, तो उसमें हमारा बहुत सारा फैमिली मेम्बर्स और वो सब भी शामिल थे वहाँ पे।
अच्छा अच्छा, पहले से ही।
आ, तो उन्होंने इनवाइट किया था पहले। तो जब मैं वो वहाँ पे गया था, मैंने देखा था भारत के लिए और भारतीय भारत का आगे जाने के लिए उन कितना उनका मन में रहता था, तो मुझे वो टैप करना था मुझे ऐसा वहाँ पे।
अच्छा अच्छा।
और ऑस्ट्रेलिया में और वॉलंटियर्स भी बहुत सारा हमारा ऑस्ट्रेलिया से काम करता है, मेलबर्न से बहुत सारा काम करता है, और ऐसे यूएस से भी बहुत सारा काम करता
अच्छा। तो अभी जैसे आपने एक अनुभव बताया था कि गुरुजी ने कहा कि अपना और मेरा टाइम वेस्ट मत करो, तो वो उस वक्त आपने समाज सेवा शुरू कर दिया था या उसी के बाद समाज सेवा की तरफ अपना बना लिया?
है। हम्म, हम्म। नहीं नहीं, ऑलरेडी शुरू किया था मैंने, क्योंकि मैंने उसके बाद मैंने पहला आ, मैंने धर्मशाला जो मैक्लॉडगंज जहाँ पे अभी दलाई लामा जी रहते हैं, वहाँ से मैंने पूरा भारत का दर्शन शुरू किया था मैंने पहला।
अच्छा अच्छा। हम्म, हम्म, अच्छा।
तो वहाँ से शुरू करके जितना भी, और ये सोच था कि जो जहाँ पे भी मैं काम करता हूँ वहाँ से मुझे कुछ भी नहीं मिलना चाहिए, ऐसा जगह चाहिए था मुझे। तो वो एक अभी ये जो दलित भाई बहन हमारा है, तो क्योंकि वो तो रिजर्व्ड एरिया है, एस सी एस टी का जो रिजर्व सीट्स होता है, क्योंकि क्या होता है कि इस काम में जहाँ पे भी काम करता है ना, हमेशा पता नहीं ऐसा कैसा घूम के वो पॉलिटिकली चले जाता है। तो जब भी मैं जितना फोर्स से काम करना चाहता था, मुझे पता था कि एक समय ऐसा आएगा कि वो लोग बोलेंगे कि नो अभी यहाँ पे अच्छा काम किया, यहाँ पे आराम से you know इस पॉलिटिक्स में आओ, उस उस सीट ले, वो ले, ये लो। हमारा आंध्रा में जाके इतना काम किया तो तो हंड्रेड परसेंट वही होता था। तो इसीलिए मुझे S T area, S C area देख के वहाँ पे काम करना था, क्योंकि वो रिजर्व्ड पॉलिटिकल सीट होता है। ऐसा मेरा सोच था, मैं भी छोटा था, ऐसा ही सोच था मेरा। तो मैंने वहाँ से झारखंड और फिशरमैन एरियाज और आदिवासी एरियाज ऐसा बहुत सारा घूमते घूमते, और तब तक मुझे ऑलरेडी पता था स्वामी लक्ष्मणानंदा को जिस एरिया में मारा गया था, आ, उसी एरिया में मैंने काम शुरू किया था एक्चुअली।
अच्छा, पहला काम आपने वहीं से शुरू किया था।
हाँ, वहीं से, आई मीन वही उड़ीसा कोरापुट डिस्ट्रिक्ट में मैंने शुरू किया था, थोड़ा बगल था वो। तो जब मैं वहाँ गया था प्रॉब्लम्स भी देखा था और वो हिस्ट्री भी पता था, और आ, मुझे लगा जो स्वामी जी ने वहाँ पे हमारे लिए काम करते करके उनका you know इतना बलिदान दिया है, मैंने सोचा वहीं पे मैं शुरू करता हूँ, वो हमको कभी नहीं भगा सकते हैं, ऐसा सोच था मेरा अंदर।
अच्छा अच्छा। जी जी।
तो फिर वहीं से शुरू करवा लिया।
अच्छा अच्छा।
और वहाँ पे मैंने थोड़ा विलेजेस देखा, मैंने इलेक्ट्रिसिटी नहीं था, तो उसके बाद मैंने वा, वापस विशाखापट्टनम गया। वो विशाखापट्टनम से चार किलो, चार घंटा पाँच घंटा का रास्ता था। तो फिर मेरा, मैं और मेरा माता जी में ऐसे घूमेंगे बोल के उनको लेके गया था। फिर थोड़ा रिसर्च किया मैंने, आ, उनके साथ भी थोड़ा समय बिता के, उन्हीं के साथ एक्चुअली पहला मैंने थोड़ा विलेजेस भी देखा था।
हम्म हम्म।
फिर जाके उसके बाद मैंने रिसर्च किया और काम शुरू किया।
अच्छा अच्छा। तो जो पहला प्रोजेक्ट आपने शुरू किया था, और कैसे उसमें, चूँकि पहले कार्य में चैलेंजेस भी बहुत ज़्यादा आते हैं और कई बार अनएक्सपेक्टेड चैलेंजेस भी आ जाते हैं जिसका आइडिया भी नहीं रहता है और क्या सोल्यूशन होगा वो भी नहीं होगा।
हाँ जी, बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा होता है, सही बोला।
तो वो कैसे क्या-क्या चैलेंजेस आए और कैसे उसको आपने उसको ओवरकम किया, इसके बारे में थोड़ा सा।
जैसा मैंने पहले एक एग्जाम्पल बोला था, वो एक बस सबसे बड़ा चैलेंज था कि कोई सपोर्ट नहीं करता था और मेरे लिए वो भाषा नहीं आता था उड़िया, तो वो बहुत बड़ा समस्या था।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
और वो छोड़ के अभी जैसा जैसा मैंने बोला, मेरे अंदर भी बहुत सारा डर थे, जैसा कोबरास बहुत ज़्यादा है वहाँ पे, मैं इतना इतना बड़ा कोबरास देखता था, आ, तो वो देख के बहुत डर लगता था। नो वो उससे मैंने स्लोली स्लोली you know अच्छा सा डेवलप हो गया उसके बारे में। और ये सब छोड़ के वहाँ पे क्या है कि जो अंधेरा था, जब मैंने काम शुरू किया वहाँ पे 2011 2012 में ज़्यादा रिसर्च मैंने वहाँ पे ज़्यादा काम शुरू किया, तो उस समय तक उन्होंने कभी इलेक्ट्रिसिटी नहीं देखा था उनका ज़िंदगी में, केरोसिन का लैम्प में ही काम करता था।
अच्छा।
तो मुझे वो अंधकार जो है वो निकालना था पहले। आ, तो वो एक एक गांव मैंने पहला देखा, जैसा मैंने आपको बोला। उसके बाद एक 55 अलग अलग विलेजेस को मैंने एक क्लस्टर जैसा बनाया, क्योंकि मेरा हमेशा एक ही विजन था कि जो भी हम बनाएंगे, एक एरिया में काम करेंगे, वो भारत के लिए एक केस स्टडी होना चाहिए, वो लेके कहाँ पे भी हम वो काम कर सकना करना चाहिए, ऐसा हमारा सोच हमेशा था। तो मैंने सोचा एक दो विलेजेस कर लिया तो कुछ भी नहीं होता, एक बड़ा क्लस्टर करेंगे। तो एक पूरा क्लस्टर लिया और पहला इसके लिए मुझे डोनेशन चाहिए था, मैं तो कुछ इतना you know earning नहीं था मेरा, तो और घर में भी नहीं पूछ सकता था कि घर में सपोर्ट नहीं मिलेगा। तो मैंने एक चार पांच फ्रेंड्स थे और एक दो कज़िन थे जो मुझे पता है मुझे ब्लाइंडली ट्रस्ट करेंगे, तो मैं उनको उस उस गांव में 51 घर थे, तो 51 घर को सोलार देने के लिए कितना होता है और उसको डिवाइड किया मैं एक एक घर के लिए। तो उनको एक एक दस दस घर आप सपोर्ट करो, पांच घर आप सपोर्ट करो, ऐसा मैंने शुरू किया था।
अच्छा अच्छा।
तो जब पहला गांव हमने काम किया, वो भी एक स्टोरी है, क्योंकि जैसा मैंने बोल रहा था कोई सपोर्ट नहीं करता था, कोई भी गांव में जाता था कोई बात नहीं करता था। मैं बस मैपिंग करके वहाँ जाके कितना घर है, क्योंकि मुझे हमेशा ट्रांसपेरेंटली एक ऑर्गेनाइजेशन बिल्ड करना था, तो इतना घर है देख के ओके मैं मैं वापस आता था। तो जब एक गांव में मैंने फाइनली एक लाइट दिया है, सोलर लाइट, तो उसके बाद उसका नेक्स्ट डे मॉर्निंग एक टेंट में आ, सोया था। आ, उसके बाद मैंने चार पाँच साल टेंट में ही जीना जिया, पूरा पूरा ज़िंदगी मेरा टेंट में ही था पूरा, आ, वो ट्राइबल एरिया में।
अच्छा अच्छा।
तो उस समय मेरे साथ दो वॉलंटियर आए थे, आ, एक फोटोग्राफर थे क्योंकि हमको कैप्चर करना था, एक ऑर्गेनाइजेशन बिल्ड करना था उसके ऊपर, तो और एक छोटा एक वॉलंटियर आया था। तो हम सो गए थे, तो सुबह सुबह उन्होंने उठाया मुझे, भैया भैया ये कोई अंदर अंदर देख रहे हैं, हम निकल जाएंगे, डर लग रहा है मुझे।
हम्म हम्म।
तो मैंने बोला चलो कोई बात नहीं, चले जाएंगे, वो कोई ऑलरेडी लाइट्स दे दिया था हमने। तो मैंने वो टेंट खोला, बाहर आया, तो मैंने देखा कि गरम गरम पानी दो बकेट में पकड़ के लोग ला रहे थे। तो वो पहला उनका तरफ से हमारे लिए कुछ थोड़ा सपोर्ट था।
अच्छा। अच्छा।
तो उसके बाद मैंने वापस वाइजाग आ गया था। तो मुझे कॉल आया था, वहाँ पे जमुना बोल के एक औरत रहती थी जो हमको बहुत सपोर्ट किया पहला। तो उन्होंने कॉल किया और उन्होंने बोला किरण भाई ये तीन चार विलेजेस से लोग आया है, वो भी पूछ रहे हैं कि सोलर लाइट चाहिए। तो तब तक उन्होंने मुझसे कोई बात भी नहीं करता था, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने डिफरेंस देखा था, एक और रात में पूरा विलेज बदल गया था सोलर लाइट से। तो वो भी मेरा, वो भी आइडिया था, क्योंकि सोलर लाइट ऐसा चीज़ है कि रातों रात वो चेंज दिखा सकता है, तो सपोर्ट मिलेगा, उसके बाद एजुकेशन और हेल्थ केयर शुरू करेंगे, ऐसा प्लान था मेरा। तो तीन विलेजेस से वापस आया और मैं तुरंत निकल गया, वो तीन विलेज को दिया, तो ऐसा ऐसा वो 230 विलेजेस हो गया बाद में।
अच्छा अच्छा
फाइनली आंध्रा में आ गया था, आंध्रा में भी बहुत सारा विलेजेस का हमने किया था।
अच्छा
तो आंध्रा उड़ीसा बॉर्डर में हम काम शुरू किया।
अच्छा अच्छा।
उसके बाद मैंने स्कूल्स और हेल्थ केयर वर्कर्स भी शुरू किया मैंने।
अच्छा इस दौरान कुछ रेसिस्टेंस वगैरह प्रतिरोध वगैरह का भी सामना करना पड़ा?
बहुत होता था, बहुत होता था। हमारा लेफ्ट लेफ्ट विंग से भी बहुत इश्यूज होता था हमारे लिए। आ, मैं वैसे भी मैं जैसा बोला है ना, बहुत यंग था तो डराने के लिए बहुत आ, सोचते थे। पर आ, उस समय ऐसा आ, ये था कि अब भी तब भी तभी मैं योग सीख के आया और हमको शिव जी को एक बार आंख बंद करके शिव जी को सोचेंगे तो डर का कुछ याद ही नहीं रहता था। ऐसा ऐसा फो ऐसा फोर्स रहता था हमारे साथ। तो पता नहीं अभी अभी जब सोचेंगे तो क्या सोच के इतना मूर्ख था, ऐसा ऐसा लगता है। पर उस समय ऐसा था कि किसी से भी नहीं नहीं डरता था। उन्होंने कितना बार बोला था आप ऐसा यहाँ पे मत घूमना चाहिए, आप निकल जाओ, दस सोलर लाइट में हमको तीन सोलर लाइट दे दो, ऐसा बहुत ज़्यादा धमकी मुझे आता था। आ, फिर मैंने तो पता नहीं ऐसा विलेजेस भी बहुत सपोर्ट किया था, क्योंकि तब तक उनको भी पता चल गया, तो वो खुद बोलता था सपोर्ट करने अकाला करने आ रहा तो आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं, ऐसा हो गया था। उसके बाद जब मैंने स्कूल शुरू किया तो उस समय बहुत सारा इश्यूज हो गया था। सी I T U ऐसा ऑर्गेनाइजेशन से, communist you know affiliated organisation से। तो वो क्या है कि ये जो आंगनबाड़ी सेंटर्स और ये स्कूल, हम हमारा स्कूल था two to six year old kids के लिए, तो वो आंगनबाड़ी से उनका बहुत सारा जुड़ा है, you know economically भी बहुत उनमें बेनिफिट मिलता है उनको।
ओके।
तो हमारा स्कूल्स अगर शुरू हो गया तो उनको लगा कि आंगनबाड़ी को थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा, तो उस समय हमारा स्कूल्स को, हमारा टीचर्स जो है उनको थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा देना, उनको बंद कराना, ऐसा छोटा छोटा चीज़, बहुत चीप ट्रिक्स था वो सब। तो पता नहीं ऐसा ही उस समय भी हम बहुत काम किया। चार पाँच महीना तो बहुत डर था मेरे को। डर ऐसा था कि डर मतलब डर नहीं था कि अभी इतना काम किया है तो अभी ये पूरा रोकने के लिए ट्राई कर रहा है, फिर अभी कहाँ से शुरू करेंगे इतना, क्योंकि ऑलरेडी तीन चार साल का जर्नी था। तो फिर मैंने सोचा तीन चार साल वे, वेस्ट हो जाएगा, तो उस इससे मैंने और ज़ोर से पकड़ा, चलो देखेंगे कितना हो सकता है उतना ट्राई करते जाएंगे।
हम्म
और दो तीन महीने के बाद पूरा ऐसा बदलाव आया कि उसके बाद हमको कोई टच भी नहीं कर सकता है। और उस एरिया ऐसा है कि अल्लूर सीताराम राजू, जो पता नहीं आपने सुना होगा, अभी आर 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 मूवी जो आया है, इतना ऑस्कर में भी हमको जीता है, तो उसमें जो है कैरेक्टर जो इंस्पिरेशन है वो अल्लूर सीताराम राजू है।
हाँ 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 हाँ। सुना सुना हाँ हाँ सुना सुना।
आ, तो अल्लूर सीताराम राजू जो है हमारा हमारे लिए, मेरे लिए एक भगवान है, मेरे लिए एक इंस्पिरेशन है। जैसा भगत सिंह यहाँ है वैसे ही हमारे लिए अल्लूर सीताराम राजू है। वो अल्लूरी सीताराम राजू जी ने इसी एरिया में लड़ाई किया था पूरा, इसी एरिया में जहाँ जो एरिया में मैंने काम किया, तो वो भी दूसरा रीज़न था मुझे वो एरिया चुनने के लिए।
अच्छा। हम्म
ऐसा अनकॉन्शियसली हो गया था, ऐसा सोच के नहीं हुआ था।
हम्म हम्म
तो उस एरिया में जहाँ पे उन्होंने हमारे फ्रीडम के लिए बलिदान दिया है, उस एरिया में आपको उसका एक भी चित्र नहीं दिखता था, क्योंकि अल्लूरी सीताराम राजू ने को कभी किसी ने दूसरा तरफ से नहीं देखा।
अच्छा अच्छा।
हमेशा काशाई पहनता था, भगवा पहनता था, रुद्राक्ष और तिलक।
हम्म ठीक है।
तो इसका बिना आप अल्लूरी सीताराम राजू को प्रोजेक्ट ही नहीं कर सकते थे। तो अभी अल्लूरी सीताराम राजू का चित्रपट आपको कहाँ पे लगाना है, तो मतलब आप भगवा लगा रहे हैं।
<laughs>
और उस जगह में पूरा क्रिश्चियन मिशनरीज और लेफ्ट विंग थे, एक्सट्रीमिज्म थे,
हम्म हम्म हम्म
तो उन दोनों के लिए ठीक नहीं था और उनका पूरा ग्रिप था। तो उन्होंने कहीं पे भी हमारा अल्लूरी सीताराम राजू का फोटो नहीं रहता था जहाँ पे उन्होंने बलिदान किया है देश के लिए, ऐसा रहता था।
अच्छा
तो वहाँ पे अभी हमने एक अल्लूरी सीताराम राजू स्पोर्ट्स स्टेडियम बनाया, जहाँ पे पूरा यूथ आके ट्रेन करता है स्पोर्ट्स में। हर हर आ, हमारा स्कूल्स में ऑलमोस्ट हंड्रेड विलेजेस के ऊपर जितना भी हमारा पहुँच है, हर जगह आपको अल्लूरी सीताराम राजू ही दिखेगा।
अच्छा अच्छा।
और भगवा बहुत जोर से लग रहा है वहाँ पे आपको, बहुत बहुत।
<laughs> जी जी।
तो वो हमारा एक अच्छा सा सीख था वो।
अच्छा अच्छा, इसमें आपका फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस भी रहा है जो ट्राइबल एरिया में जनजातीय क्षेत्र में काम करने का, तो आपके दृष्टि से जो उस क्षेत्र की और बेसिकली जो समस्याएँ फेस कर रहे हैं, जो चैलेंजेज हैं, वो कुछ दो चार चैलेंजेज अगर आप बता पाएँ जो क्या है मुख्य रूप से उनके दृष्टिकोण से, जनजातीय समाज के दृष्टिकोण से।
आ, उनके दृष्टि को, हाँ जी, उनके दृष्टिकोण से क्या होता है कि आ, पहला बहुत इम्पोर्टेंट होता है कि हम उनको ऐसा कम नहीं सोचना चाहिए कभी भी। बहुत लोग ऐसा बोलता है कि वो बहुत पुअर है, you know, ऐसा बोलता है, पर हमें वहाँ रह के हमको समझ में आया कि वो बहुत मजबूत है। पर उनको क्या है कि ना, उनका मॉरली उनको इतना डिग्रेड करा गया बोल के कि तू कुछ भी नहीं है। और कोई क्रिश्चियन मिशनरी आता है, वो बोलता है कि you know तेरा जो भी आप करते हो वो सब पागलपन है, बस ऊपर से कोई आपको उठाना है, आप कुछ भी नहीं है। और दूसरा कोई लेफ्ट विंग वाला आके बोलता है कि आपको पूरा देश ने आपको और गवर्नमेंट ने सब कुछ आपको धोखा दिया है, आपके दिमाग नहीं है, तो इसलिए उन्होंने ऐसा किया है, अभी हमारा साथ जुड़ जाओ, हम लड़ेंगे। तो हर कोई वहाँ पे जाता है तो उनका मनोबल और उनका मनोबल ऊपर के बहुत सारा यू नो जोर से उन्होंने मैनिपुलेट किया है, समझ रहे हैं ना? तो उसका हिसाब से वो सोचने लगा है कि हम कुछ भी नहीं है,
अच्छा अच्छा।
पर ऐसा ऐसा बिल्कुल नहीं है। आदिवासी जो है, जैसा अभी कोविड आया था, कोविड का समय हमने बहुत सारा काम किया विशाखापट्टनम और आंध्रा में, आ, बहुत सारा मेडिसिन दिया, इतना सारा ग्रोसरीज दिया स्लम्स में कि एक लाख से ऊपर हमने रेगुलरली हमने लोग को हमने देखभाल किया है और इतना सारा ऑक्सीजन बैंक चलाया हमने।
हम्म
पर मेरा घर ऐसा है कि मेरा मेन एरिया तो ट्राइबल एरिया है, पर वहाँ पे मैंने एक रुपये भी खर्च नहीं किया था।
अच्छा अच्छा।
ये ज़रूरत ही नहीं है, उनको पता है कैसा खाना पकाना है, कैसा खाना खेती बाड़ी करना है, सब वो सस्टेन्ड था।
अच्छा अच्छा।
उसी समय मुझे एकदम पूरा ये आ, मन में आया कि ये एकदम सस्टेन्ड है, समझ रहे ना दादा?
पूरा लाइफ साइकिल सिस्टम है।
पूरा लाइफ साइकिल सस्टेन्ड है उनका, उनको एग्जैक्टली वो जी सकता है। और स्लम्स में तो लोग पागल जैसा हो जाता था, क्योंकि स्लम्स में तो वो डेली वेज लेबर थे और उनको पता ही नहीं था हर दिन पैसा एक एक सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ नहीं आया तो वो क्या करेंगे, वो कुछ भी नहीं पता था उसको।
हम्म
पर मेरा ट्राइबल्स गिरिजन आदिवासी जो वो ऐसा नहीं था। तो जब खुद को कोई सस्टेन कर सकता है, उससे बड़ा बलशाली कौन हो सकता है?
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
तो मेरे लिए वो बहुत बलशाली है, हाँ इंडिपेंडेंट है, और उनका जो शक्ति है उसको हमारा आत्मनिर्भर भारत के साथ अच्छा सा जोड़ के और भारत को आगे ले जाना बहुत बढ़िया होता है।
इंडिपेंडेंट है बिल्कुल है। हम्म हम्म
और वो छोड़ के हाँ प्रॉब्लम्स तो ऐसा एजुकेशन में भी थोड़ा इश्यूज़ है, हेल्थ केयर में भी बहुत सारे इश्यूज़ है। जैसा अभी एक एक विलेज से एक बड़ा हॉस्पिटल जाने के लिए तो इतना दूर है, कभी कभी तो बहुत मुश्किल लगता है।
हम्म, जी।
वैसा उस चीज़ में हमारा गवर्नमेंट का तरफ से हम भी और काम किया तो बहुत बढ़िया हो सकता है।
अच्छा, तो जो जनजातीय क्षेत्र हैं, जो ट्राइबल एरियाज हैं, उसमें आपने जैसे कहा एजुकेशन और हेल्थ के क्षेत्र में मुख्य रूप से आपके प्रोजेक्ट जो है वो चल रहे हैं, तो ऐसे कितने प्रोजेक्ट अभी चल रहे हैं और किस किस एरियाज में अभी है?
हमारा हमारा वहाँ पे कोई पूरा वही उसी एरिया में हमारा काम चलता है। हमारा चालीस से ऊपर स्कूल है और जो हमारा हेल्थ केयर प्रोग्राम है वो बहुत यूनिक है, आ, क्योंकि हमारा जो हमने क्या किया कि जो टेंथ पास हुआ उनको ओवर द काउंटर ओटीसी बोलते हैं ना, जो आप काउंटर में जाके ले सकता है, वो मेडिकेशन तक हमने उसको पूरा अच्छा सा डॉक्टर्स के तरफ से ट्रेनिंग किया है।
हम्म हम्म। हाँ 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 हाँ। हम्म
वो क्या होता था पहले हमारा गिरिजन कोई भी आदिवासी जो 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 भी हॉस्पिटल जाना है तो चार पाँच घंटा लगता है, तो वो क्या करता था, नहीं जाता था।
हम्म हम्म, बिल्कुल।
और जब भी जा रहा है तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल कभी नहीं जाता था, वो आरएमपी का पास जाता था, क्योंकि गवर्नमेंट डॉक्टर जो है तो गवर्नमेंट नाम सुन के वो नहीं जाता है, क्योंकि ऐसा उनका गवर्नमेंट से एकदम डिवीजन बढ़ाया है, ये जो एक्सट्रीम एक्सट्रीम ऑर्गेनाइजेशंस जो है वहाँ पे, है ना।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। फ्रिक्शन पैदा किया है। हम्म
तो इसीलिए वो हमेशा प्राइवेट डॉक्टर के पास, और वो इतना मैनिपुलेट करता था इनको। कभी कभी ऐसा मैंने देखा है कि आंख अच्छा सूज गया, you know, नहीं तो आंख में कुछ प्रॉब्लम हो गया तो चार स्टेरॉयड और दो एंटीबायोटिक्स देने वाला और एक मलेरिया टैबलेट पूरा मिला के देने वाला डॉक्टर्स को भी मैंने देखा वहाँ।
हम्म हम्म, अच्छा।
समझ लो आप, चार स्टेरॉयड और anti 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 you know tablet, bacterial tablet और एक मलेरिया टैबलेट, सब मिला के एक ही साथ ले लो, समझ रहे? ऐसा मैनिपुलेट करता था। तो वहां से हम अभी क्या कर रहे हैं कि वो घर में ही रहेगा, हमारा जो बेयरफुट डॉक्टर है वो खुद हर दिन उसका घर जाएगा।
हम्म अच्छा अच्छा। तो डोर टू डोर जाते हैं।
सो हर तीन चार विलेज के लिए हमारा, हमने एक बेयरफुट डॉक्टर जैसा एक डॉक्टर को बनाया, तो वो जाता है हर गांव, हर घर पास करते जाता है। तो अगर उनको कुछ अच्छा नहीं है, ठीक नहीं है, तो पहला उनका इमीडिएटली एक ओवर द काउंटर मेडिसिन कुछ ज़रूरत है तो दे देंगे, और दो तीन उनको मॉनिटर करता है। और हमारे साथ एक हेल्थ बॉक्स है जिनमें ब्लड टेस्ट करते ही पूरा उनका रिजल्ट्स आ जाएंगे।
हम्म हम्म हम्म, अच्छा अच्छा।
अगर हमको लगेंगे कि इनको अभी दो तीन दिन में भी ठीक नहीं हुआ तो हम हैंड होल्ड करके उसको गवर्नमेंट हॉस्पिटल लेके जाता है। तो अभी हमारा गांव में जितना भी है वो सब अभी गवर्नमेंट हॉस्पिटल जाता है, क्योंकि उनको पता है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में हॉस्पिटल में सबसे बढ़िया इलाज मिलता है।
अच्छा। हम्म हम्म,
तो एक ट्रांसफॉर्मेशन होता है वैसा।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, ये गवर्नमेंट को लेकर के जो आपने बात कही, तो ये अंदर उनके फियर है, डर है, या किसी ऑर्गेनाइजेशन का डर है, या गवर्नमेंट के प्रति डर है, या उनको डराया गया है कि मत जाओ, मत रोको, या फ्रिक्शन है, मतलब किस टाइप का, क्यों?
हाँ जी। नहीं सर, मैंने बोला उनको डराया है कि गवर्नमेंट गवर्नमेंट के साथ कुछ भी लेना देना नहीं है, ऐसा उनको कराया ताकि उनके ऊपर डिपेंड हो सकता है, वो जो भी हो सकता है फोर्स, है ना।
हाँ। अच्छा अच्छा। ओके। ओके।
तो पर हमारा हमेशा ये होता है, हमारा मन में हमेशा ये होता है कि हाँ सी गलती तो हर हर कोई करता है, गवर्नमेंट ऑफिसर्स भी किया होगा, पुलिस भी कुछ नहीं किया होगा, पर इन द एंड गवर्नमेंट से बड़ा कुछ नहीं हो सकता,
हम्म, बिल्कुल।
कुछ नहीं हो सकता। तो गवर्नमेंट के साथ हमेशा इनको जुड़ाना ही हमारा मकसद था। और जो भी वहाँ पे गवर्नमेंट हॉस्पिटल में या कुछ भी गलत हो रहा है तो हम उसके ऊपर भी आवाज़ उठाते थे।
बिल्कुल।
वो भी एक सेवा है हमारा गवर्नमेंट के लिए, साफ़ करना हमारे तरफ से, एक सिटीजन का तरफ से, तो वो भी हम करते हैं हमेशा।
हम्म बिल्कुल। बिल्कुल।
ऐसा नहीं है कि हम अंधा उनका पास जा रहे हैं कुछ भी, है ना, तो वो भी हमारा सेवा के लिए तो है वहाँ पे।
हम्म बिल्कुल।
और तो वैसे ही हम गवर्नमेंट के साथ हमेशा, गवर्नमेंट का साथ जुड़ाने के लिए गवर्नमेंट से डिवाइड नहीं होना चाहिए, ऐसा ही हमारा हमेशा मकसद है।
अच्छा अच्छा। बिल्कुल, मतलब एक पॉजिटिव अप्रोच हमेशा होना चाहिए।
एब्सोल्युटली हमेशा होना चाहिए।
बिल्कुल। तो इसमें एक चीज़ था मेरा कि एजुकेशन हेल्थ वाले तो आपने बता दिया, एजुकेशन जो सेक्टर है, जो एजुकेशन का प्रोजेक्ट आप चला रहे हैं, उसमें क्या करते हैं?
हाँ जी। तो उसमें क्या है कि अभी जो हमारा प्राइमरी एजुकेशन है six years to fourteen years जो हम फ्री एजुकेशन देता है, तो उसमें हमारा स्कूल जो है वो स्टेट नेटिव लैंग्वेज में होता है, है ना।
हम्म
जैसा अभी आंध्रा में तेलुगु होता है, उड़ीसा में ओडिया होता है, है ना।
हाँ बिल्कुल।
पर क्या है कि आदिवासी जो है उनके लिए अलग अलग भाषा है।
अच्छा।
जो 200 गांव में हम काम करते थे वहाँ पे ऑलमोस्ट तीन अलग अलग लैंग्वेजेस है।
हम्म ओके।
और हम भाषा सीखता है दो से छः का बीच में, दो साल से छः साल, उस उसी समय हम ज़्यादा भाषा अच्छा से सीखते हैं, तो वो खुद का भाषा सीखते हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल।
और अभी छः साल में गवर्नमेंट स्कूल आएंगे, आंगनवाड़ी तो बस एक मेस है, वो वहाँ पे तो कुछ ज़्यादा सिखाता नहीं है बच्चों को, तो वो बस खाना खिलाता है थोड़ा इधर उधर, बस उतना ही हो जाता है अनफॉर्चुनेटली।
हम्म हम्म
तो वो फिर आ जाता है यहाँ पे। आ, फिर आने के बाद आ, उनको तो तेलुगु आता नहीं है, आप आ, मास्टर तो तेलुगु में बोल रहे और आदिवासी है वो आ, आ, पेड़ चढ़ना और पानी में स्विमिंग करना वो सब इतना प्यारा से प्यारा से वो चार पाँच साल से ही खेलते रहता है पूरा फॉरेस्ट में।
अच्छा।
तो अभी सडनली उनको एक रूम में बिठाओ और दूसरा कुछ कुछ और लैंग्वेज में उनको पाठ सिखाओ तो वो ड्रॉप आउट हो जाएंगे दो तीन महीने के बाद,
हम्म
है ना दादा। तो ऐसा होता था। और जब वो ड्रॉप आउट हो जाएंगे तो पेरेंट्स को भी एजुकेशन में इतना अगेन you know इतना ये नहीं रहता था, क्योंकि वो भी ग्रिल्ड किया था, उनके एजुकेशन से इतना कुछ मतलब नहीं ऐसा सोचते थे उन्होंने।
हम्म हम्म हम्म
तो इतना ओके अगर वो ड्रॉप आउट हो गया चलेगा मेरे साथ काम में आ जाओ, सो ऐसा होता था।
ओके।
तो हमने क्या किया, जो गवर्नमेंट सिस्टम ऑलरेडी तो है सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स हमारा कस्तूरबा हमारा वुमेन स्कूल्स है, बहुत सारा है, बहुत सारा इतना अच्छा सा सिस्टम है हमारा।
हम्म हाँ।
तो वो सिस्टम्स हट के वापस और एक सिस्टम क्यों बनाए पैरेलली, उसी को हम मजबूत करेंगे।
हम्म
तो ऐसा सा सोच हमारा। तो इसीलिए हमने क्या किया कि two to six year old के लिए हमने स्कूल शुरू किया, ताकि वो सिक्स ईयर्स को जब स्कूल जाएंगे गवर्नमेंट स्कूल, वो स्ट्रेंथ हो जाएगा।
ओके। हम्म हाँ। अच्छा अच्छा। हाँ मतलब भाषा का जो बैरियर आ रहा था।
हाँ, ड्रॉप आउट नहीं हो जाएंगे, क्योंकि इतना सारा हमारा टैक्स मनी जाता है उसमें, इतना सारा government you know all you know पूरा काम चलता है उसमें, रिसोर्सेज जाता है गवर्नमेंट का उसमें, तो क्यों ऐसा करना है।
हम्म हम्म
तो इसीलिए हमने क्या किया, दो से छः साल का शुरू किया, और वो भी आदिवासियों का भाषा में। तो जैसा अभी तेलुगु में होता है, आदिवासियों का टीचर्स है तो उनका भाषा भी आता है, और वो पूरा जितना भी है, और गाना और नाचना ऐसा सीखता है हमारे बच्चे।
हम्म
तो उसमें ऐसा कुछ भी नहीं रहता कि बोर्ड में लिख रहे और आप वापस यहाँ पे बैठ के लिखो, नहीं, पूरा इंटरैक्टिव है।
ओके।
तो गाना से ही नाचते ही पूरा सीख लेंगे, तो उनका वही अच्छा लगता है।
हम्म हम्म अच्छा अच्छा।
अभी जैसा अभी <clears throat> लेफ्ट विंग, अभी नक्सल जो भी है, तो वो भी तो उनको गाना से ही अट्रैक्ट करते थे।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा हाँ बिल्कुल।
तो हमने सोचा हम इसको पॉजिटिवली क्यों नहीं कन्वर्ट करें, तो हमारा भी पूरा गाना और उसमें हमने एक करिकुलम बनाया।
हम्म हाँ, मतलब एक स्कूल का जो एक डर था उसको निकाल दिया।
वो सब निकाल दिया। और छः साल तक अभी उनको तेलुगु आता है, जो भी स्टेट लैंग्वेज वो आ जाता है, और इंग्लिश आता है, मैथ आता है, तो सब कुछ वो रेडी है, तैयार है।
हम्म। हम्म।
और एक रूम में बैठने के लिए भी आदत हो गया।
हाँ, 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 हाँ।
तो वो जब गवर्नमेंट स्कूल जाएंगे तो वो ड्रॉप आउट नहीं होंगे।
अब अध्यात्म की चीज़ें थी, योग चल रहा था, जो जनजातीय समाज है, ट्राइबल एरिया है, वहाँ पर सेवा कार्य भी चल रहे थे। फिर यहाँ से जो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश से जो विस्थापित होकर के हिंदू परिवार जो सिर्फ अपने धर्म की रक्षा के लिए आ रहे हैं भारत, इनसे कैसे जुड़ना हुआ?
सो, पहले से भी जैसा मैंने बोला, हमारा ऑलवेज हमारा मकसद यही था कि जो हम वहाँ पे काम सीखेंगे, जो केस स्टडी बनाएंगे, वो उसको भारत पूरा कैसा उसको फैलाए, जहाँ पे भी उसका ज़रूरत है उसको कैसा लेके जाए।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो उसी रिसर्च में मैंने भील कम्युनिटी, जो SC community, ST communities जो है, जो सिंध प्रोविंस से भारत आ रहा है, उनका बारे में मैंने पढ़ा था।
हम्म।
तो उसके बाद मैंने दिल्ली में ही हमारा यहाँ पे हमारा एक भाई है हरिओम भाई बोल के, तो उनका पास मैंने आया, उन्होंने ऑलरेडी यहाँ पे एक कैंप चला रहे थे, तो वहाँ पे आके मैंने थोड़ा रिसर्च किया, क्या है यहाँ पे, क्या ज़रूरत है, ये, ये अभी मेरा पूरा समय इसमें देने का ज़रूरत है या नहीं, ऐसा पुनः मैंने थोड़ा रिसर्च किया था। तो उसके बाद तो लगा कि ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है और यहाँ पे कोई बात ही नहीं कर रहा है इसके बारे में, किसी को पता भी नहीं है, और इसमें कितना गहराई है वो भी पता नहीं है।
अच्छा, अच्छा। अच्छा, अच्छा।
तो इसीलिए तो मैंने सोचा चलो अभी इसमें थोड़ा आ, अच्छा सा रिसर्च करेंगे, क्योंकि रिसर्च मेरा स्ट्रांग पॉइंट है। तो मैंने सोचा रिसर्च करते करते मैंने देखा है कि इतना सारा था और प्रॉब्लम्स तो बहुत सारा और भी था पाकिस्तान में हम झेल रहे थे। तो मैंने सोचा इसके ऊपर थोड़ा अच्छा सा करेंगे, तो इसीलिए मैंने कन्याकुमारी से मैंने बाइक में अकेला यात्रा शुरू किया फिर से दूसरा।
अच्छा।
तो पहला हुआ था ऊपर से नीचे और अभी नीचे से वापस पूरा राउंड।
हाँ, हाँ।
तो कन्याकुमारी से मैंने कन्याकुमारी तक पूरा बारह तेरह हज़ार किलोमीटर का यात्रा किया मैंने बाइक में।
अच्छा, अच्छा।
तो जहाँ पे भी हिंदू शरणार्थी है, जो श्रीलंका से आ रहा है, जो पाकिस्तान से आ रहा है, जो बांग्लादेश से आ रहा है, हम अफगानिस्तान के साथ ज़्यादा काम नहीं करते, तो जो भी ये तीन मुल्क से ज़्यादा आया है वो सब कैंपों में मैं जाके उनका साथ समय बिता के जो उन्होंने बोला है, जो प्रॉब्लम्स उन्होंने, मुझे सुनने के लिए बहुत अच्छा लगता है बोलने से पहले।
हम्म।
तो अभी बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे सब्जेक्ट पता है, उस समय सुनने का समय था, तो मैं बस पूरा बंद करके बस you know ears को ओपन करके पूरा उन्होंने जो भी बोला मैंने अच्छा सा मैंने डॉक्यूमेंट किया, उनका प्रॉब्लम जितना भी है मैंने खुद मेरा आंख से देखा और उसी को मैंने एक रिसर्च रिपोर्ट बनाया।
हाँ।
और उस रिसर्च रिपोर्ट में हर कैंप के लिए नब्बे, नाइन्टी टू, नाइन्टी फाइव कैंप्स मैंने गया था, अरुणाचल से लेके राजस्थान से लेके गुजरात से लेके अलग अलग राष्ट्रों में, मुंबई में और सिंधनूर कर्नाटका में, कन्याकुमारी में, ऐसा अलग अलग जगह में मैं गया था।
अच्छा अच्छा।
तो जितना भी प्रॉब्लम्स है वो सब मैंने एक रिपोर्ट बनाया और फिर उस रिपोर्ट को रिप्लाई भी मैंने खुद दिया था।
अच्छा अच्छा।
एक्शन प्लान एक बनाया था, एक्शन प्लान 1.0 हो गया बाद में वो, आ, कि वो प्रॉब्लम्स को कैसा हम सॉल्व कर सकते हैं।
अच्छा।
तो फिर वो वापस मैंने योग किया, वो किया, ये किया। जैसा मैंने बोला था, मैं यूएस में जब था आ, तो एक एक दिन ऐसा रहता था कि मेरा योग का सेशन जो है वो तीन घंटा का एक सेशन होता है, क्योंकि मैं बहुत डिटेल जाता हूँ, बहुत डिटेल जाता हूँ और हर एक का साथ काम करता हूँ।
अच्छा। हम्म हम्म
मैं तीस से ज़्यादा स्टूडेंट्स को नहीं लेता एक एक अल्टीमेट सेशन में।
हम्म
तो उस सेशन में क्या होता था कि एक एक दिन ऐसा बोला तीन घंटा का था, तो एक कभी कभी ऐसा होता था कि सुबह पाँच से आठ, साढ़े आठ से साढ़े ग्यारह, फिर साढ़े तीन से साढ़े छः और फिर सात से दस, ऐसा सेशंस होता था अलग अलग, साढ़े पाँच से साढ़े आठ ऐसा कुछ होता। तो पूरा दिन में बारह बारह घंटा मैं आसन करता था। और मैं ऐसा नहीं हूँ कि बैठ के आसन बोल रहा हूँ और वो रिपीट करेंगे, मैं हर जो भी वो कर रहा है वो मैं भी यहाँ पे कर रहा हूँ बैठ के, तो मैं करके दिखा के उसके बाद ही उनको करने के लिए बोलता हूँ हर आसना जो है।
हम्म अच्छा। हम्म
तो ऐसा क्लीन करते जाता हूँ मैं आसना को स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस में।
अच्छा अच्छा।
तो मान लो कि बारह बारह घंटा हम आसना करते थे एक एक दिन में, तो फिर वो आसना उतना करने के बाद जो भी जितना भी भिक्षा हमको मिलता है तो वो वापस लाके वो एक्शन प्लान जो है उनमें हमने काम किया है।
अच्छा अच्छा। हम्म।
अभी दूसरा एक्शन प्लान भी अभी हो गया है, अभी तीसरा एक्शन प्लान चल रहा है। तो जिन माध्यम से हमने ऑलमोस्ट तीन लाख से ऊपर जो हिंदू बुद्ध बुद्धिस्ट शरणार्थी है उनके लिए भी हमने जितना सेवा हो सकता है उतने किया है हमने।
अच्छा, आपने कहा कि आपने एक डिटेल रिसर्च भी किया है उसके ऊपर और उसमें एक्शन प्लान भी बनाया।
हाँ जी, हाँ जी,
तो रिसर्च जब किया तो बहुत सारे समस्याएं आई होंगी, फैक्ट आए होंगे कि उनकी समस्याएं क्या है। तो उस रिसर्च में निकल करके क्या आया?
बहुत सारा है। जैसा अभी अलग अलग प्रदेश में अलग अलग जगह में अलग अलग कैंप में अलग अलग इश्यूज थे।
हम्म।
तो ये ऐसा ये काम ऐसा नहीं सोच सकता कि हाँ मैं एजुकेशन में ही काम करूँगा, हेल्थ केयर में ही काम करूँगा, ऐसा सोच के आने वाला काम नहीं है ये। जो भी प्रॉब्लम है हिंदू शरणार्थी को, वो सब हमको मिटाना था जैसा भी करके।
अच्छा अच्छा।
तो इसीलिए हमने जैसा अभी मान लो कि जैसलमेर है, जैसलमेर में हमारा औरत जो है तीन चार घंटा एक एक दिन कभी जाके you know twigs बोलते हैं ना हमारा पेड़ से जो वुड वुड लाने के लिए जाते थे।
हम्म।
तो वहाँ पे हमने स्टोव्स दिया अभी ताकि इतना घूमने का ज़रूरत नहीं हो सकता, ज़रूरत नहीं होगा। और हमारा बच्चे जो है छः छः किलोमीटर से तेरह किलोमीटर पैदल जाता था उस डेजर्ट हीट में, रेत का हीट में, स्कूल जाने के लिए, तो उनके लिए हमने साइकिल दिया है। और अरुणाचल प्रदेश में हमने स्कूल बिल्ड किया है, अभी डिजिटल क्लासरूम्स ओपन किया है उस स्कूल्स में, ताकि हमारा बच्चे कभी उनको महसूस नहीं होना चाहिए कि हमारा पास पैसा नहीं थे, हमारा पास सुविधा नहीं थे, इसलिए हम कुछ नहीं बन पाया।
अच्छा अच्छा। हम्म।
वो हमारा हिंदू शरणार्थी बच्चा, कोई भी बच्चा उसको महसूस नहीं होना चाहिए। और हम तो हिंदू शरणार्थी के ऊपर काम कर रहे हैं, तो हमको ऐसा ऐसा कोर्सेस हम उनको दे रहे हैं कि वो आगे जाके बहुत मजबूत बनने वाला है हमारे देश के लिए।
हम्म। अच्छा, जो विस्थापित परिवार आ रहे हैं तो उनके बाद सामने जो सबसे बड़ी समस्या है वो क्या आती है?
हम्म। सबसे बड़ा समस्या तो वहीं से शुरू होता है, पाकिस्तान से। पहला होता है कि पासपोर्ट और वीज़ा लाना, वो बहुत मुश्किल काम है उनके लिए।
हम्म।
आ, और जब वो वहाँ से भारत आएंगे तो मैं अभी हमने रिसर्च किया है पॉलिसी, एक पॉलिसी इंट्रोड्यूस करने के लिए, एक नया रेफ्यूजी सिस्टम बनाने के लिए हिंदू शरणार्थी जो पाकिस्तान से आता है, तो उनका रिसर्च का माध्यम से हमको रिजल्ट्स ये है कि सत्तर परसेंट, सेवेंटी थ्री परसेंट से ऊपर जो हिंदू शरणार्थी पाकिस्तान से भारत आते हैं तो उनका एवरेज मनी जो है वो चार हज़ार है, चार हज़ार तीन सौ है।
हम्म। बिल्कुल।
तो चार हज़ार पकड़ के एक देश छोड़ के दूसरा देश जा रहा है, वो भी हमारा एक एवरेज परिवार जो है वो सात है। तो मान लो कि सात लोग को आप पकड़ के एक देश छोड़ के दूसरा देश जा रहा है, जहाँ पे आपके लिए कुछ रिहेबिलिटेट करने के लिए आ, कुछ भी सिस्टम नहीं है, पुनर्वास करने के लिए कुछ सिस्टम है ही नहीं है वहाँ पे, तो वहाँ पे आप जा रहे हैं। तो मान लो कि उनका अंदर इतना वहाँ पे डेस्परेशन था और भारत के ऊपर कितना उम्मीद है उनका, तो वो इतना पकड़ के यहाँ आ रहा है और यहाँ आने के बाद बहुत मुश्किलें पैदा होता है। वो जो जितना वहाँ पे होता है वो नहीं होता यहाँ पे। जो वहाँ पे क्या है कि इतना अनसेफ लगता है हमारा औरत को, और हर साल अभी अलग अलग रिपोर्ट्स है, तेरह बच्चा से लेकर थर्टीन हंड्रेड बच्ची तक, you know between the age girls between six to fourteen, sorry eleven to fourteen बच्चे मिसिंग होता है सिंध प्रोविंस में।
अच्छा।
तेरह बच्चा से लेकर thirteen hundred and fifty girls goes missing between the age of eleven to sixteen हर साल। अलग अलग रिपोर्ट्स है ये, तेरह हो या तेरह सौ हो, एक भी हमारा बच्ची को ऐसा हो गया तो उसके ऊपर हम काम करना हमारा जिम्मेदारी होता है। जैसा मैं अभी बोल रहा था कि जैसा अभी एक हमारा औरत के ऊपर कुछ चैलेंज आया तो रामायण और महाभारत किया हमने, ऐसा ये है हमारा सिविलाइजेशन। तो जब हमारा बच्ची को ऐसा हो रहा है, वहाँ पे इतना इतना सा अत्याचार हो रहा है उसके ऊपर, तो उसके ऊपर तो हम कभी काम करना था। और अभी CAA जो आ रहा है तो वो एक अच्छा मुद्दा है जिससे उनको शांति मिलेगा, जिनसे उनको शांति मिलेगा। CAA जो आ रहा है अभी, तो उनसे उनको शांति मिलेगा। और अगर ये पुनर्वास का हमने कुछ ऐसा कर लिया तो उनके रेस्पेक्ट भी हो जाएगा अभी।
बिल्कुल।
ये तो हम समझ ही सकते हैं कि एक व्यक्ति जो एक अनिश्चितता के जीवन में एक सम्मानपूर्ण जिसको कहते हैं एक जीवन जीना, जो यूएन का भी अधिकार है, संविधान भी, भारतीय संविधान भी अधिकार देता है, तो उस सम्मानपूर्ण जीवन उसको मिल पाएगा या नहीं, उसकी चिंता किए बगैर वो पाकिस्तान से, बांग्लादेश से अपना सब कुछ छोड़ करके जा रहा है, तो वो किस परिस्थिति में होगा वो तो हम समझ सकते हैं उसको लेकर के।
हम्म। एग्जैक्टली।
तो जब वो क्रॉस करता है तो विस्थापन शुरू करते ही पहले की समस्याएं तो बताई ही आपने कि उसका धन सुरक्षित नहीं है, घर की महिलाएं सुरक्षित नहीं है, वह खुद सुरक्षित है या नहीं है, वह भी एक क्वेश्चन मार्क तो है ही उसके ऊपर।
हाँ जी,
तो जब विस्थापन शुरू होता है तो किस किस तरह की समस्याएं आती हैं?
तो पहला जो है, जैसा अभी एग्जाम्पल आपको बताऊंगा क्लब से कि ये जो एक वीज़ा लेने के लिए ग्यारह सौ पचास रुपये का फ़ी है पाकिस्तान में वीज़ा लेने के लिए ग्यारह सौ पचास, पर अभी हमारा एक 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 के लिए वहाँ पे twenty four to twenty six thousand हो रहा है।
अच्छा।
तो मान लो कि जितना ज़्यादा वहाँ पे उनके उनके ऊपर मैनिपुलेशन होता है। और एक परिवार आने के लिए सात लोग तो एवरेज है, पर एक परिवार कभी नहीं आता, दो तीन परिवार मिलके आता है, तो मान लो कि दस बीस हो गया, तो मान लो कि कितना पाँच लाख तक हो जाता है। उतना पैसा कहाँ मिलता है उनके पास। और एक आप मुझे बहुत सारा ऐसा परिवार पता है जो सात आठ नौ साल खेती बाड़ी किया ताकि वो पैसा मिलेंगे भारत आने के लिए। तो वो सोचा है दो दो हज़ार दस में और आया है अभी अभी, वो भी आधा लोग आया है, आधा लोग वहीं पे रह गया।
अच्छा। अच्छा।
उद, आ, तो ऑफ कोर्स हमारा आईबी और हमारा पूरा इसमें तो उनका हंड्रेड परसेंट रीजंस होगा, पर इसको कितना जल्दी हम स्ट्रीमलाइन करेंगे उतना बेहतर होगा हमारे हिंदू शरणार्थी के लिए, क्योंकि सेम पेपर्स दे रहे हैं, हाँ सब कुछ सेम है वीज़ा के लिए, और आधा लोग को मिल रहा है आधा लोग को नहीं मिल रहा है उसी परिवार में से, है ना।
अच्छा अच्छा।
तो उसका वजह से अभी परिवार जो है आधा आधा हो गया, वहाँ पे यहाँ पे आधा वहाँ पे आधा हो गया। तो हमारा पॉलिसी में हम यही मांग रहे हैं कि थोड़ा फैमिली रीयूनिफिकेशन जो ह्यूमन राइट्स का बेसिक होता है उसको हम कैसा करेंगे, वो ऑफ कोर्स गवर्नमेंट को ही तैयार करना है, वो कैसा करना है, पर प्रॉब्लम तो है ग्राउंड में, तो वो प्रॉब्लम क्लियर करना तो हमारा गवर्नमेंट और एजेंसीज का ये होता है।
हम्म। हम्म।
और उसमें जितना जो भी मदद चाहिए हमारे तरफ से रिसर्च है जो भी हम हमेशा देने के लिए रेडी हैं।
हम्म। मतलब इसमें एक चीज़ नया आया कि एक बेचैनी तो है वहाँ पे, जो पाकिस्तान वगैरह बांग्लादेश में जो हिंदू परिवार है उसको वहाँ से छोड़ करके भारत आने की एक बेचैनी है।
हाँ जी। हम्म।
लेकिन एक और चीज़ यहाँ पे सामने है कि वो कानूनी तरीके से लीगल वे में आ रहे हैं, वीज़ा लेकर के, और जो वीज़ा उनको इशू करने की प्रक्रिया है अब वो टफ तो है, तो टफ क्या ये हिंदू परिवार को फाइनेंशियली वहाँ पे कमज़ोर है, इनको ज़्यादा दिक्कत होती है या या पूरे पाकिस्तान के लिए जो स्वयं रूल है वही रूल इनके ऊपर भी अप्लाई होती है?
हाँ जी, एकदम एकदम। वो तो पाकिस्तान को कुछ ज़्यादा लेना देना नहीं है, वो तो हम देते हैं ना, इंडियन एम्बेसी इस्लामाबाद में जो है वो देता है।
हाँ।
तो आ, वो ज़्यादा पैसा वाला परिवार जो है, सिंधी कम्युनिटी कई कई है, अलग अलग कम्युनिटीज़ जो है, वो तो आ, उसका उस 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 परिवार में तो अभी तक हमने इतना ज़्यादा सुना नहीं है जिनको वीज़ा नहीं मिला है।
अच्छा अच्छा।
आ, तो हो सकता है उसमें भी हो सकता है, क्योंकि हम तो ज़्यादा हमारा जो पुअर कम्युनिटी और हमारा दलित भाई बहन जितना भी वहाँ पे है ज़्यादा, तो उन्हीं के साथ हम ज़्यादा काम करते हैं। तो वो जब भारत आ रहा है तो उन्हीं का हम ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, उनके लिए तो बहुत प्रॉब्लम है अभी।
यानी जो विस्थापित होकर के आ रहे हैं जो हिंदू शरणार्थी, उसमें अनुसूचित समाज के लोग ही ज़्यादा हैं।
ज़्यादा है, नब्बे परसेंट से ज़्यादा है। मेरा मैंने मैं वही पूछता हूँ कि जितना हमारे देश में हमारा दलित भाई भाई बहन जितना भी है उनके लिए जितना सारा ऑर्गेनाइजेशंस यहाँ पे चिल्लाते हैं, और वो इन लोग का तरफ कभी देखा भी नहीं है,
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
क्योंकि वो यहाँ दलित बन के नहीं आ रहे, वो एक हिंदू बन के आ रहा है। समझ रहे हैं ना दादा? वो यहाँ पे एक दलित बन के नहीं आ रहे, वो हिंदू बन के आ रहे हैं। तो इनका एक है ना ये आ, बहुत लोग ऐसा लगता है कि वो ये मैटर ऑफ चॉइस है, तो यहाँ पे उनको कन्वीनियंस नहीं है तो इनके बारे में बात नहीं करते। जैसा अभी हमारा औरत को एक मशीन जैसा यूज़ कर रहे हैं कन्वर्जन के लिए, और जितना सारा हमारा वुमेन राइट ऑर्गेनाइजेशन है वो कभी इसके ऊपर बात ही नहीं करता।
हम्म।
वो बहुत दुख लगता है, उनको भी लगता है, हमको भी जब भी सोचता है।
जी। हम्म,
तो जब बात कर रहे हैं तो हर किसी के लिए बात करना चाहिए, आप सेलेक्टिवली बात कर रहे हैं, है ना।
जी,
तो अभी क्योंकि वो इनको वुमेन जैसा नहीं देख रहा है, वो इनको हिंदू देख रहा है। तो ये इसीलिए मैं सबको बोलता हूँ कि ये एक pakistani hindu प्रॉब्लम नहीं है। जैसा कश्मीर जो है वो कश्मीरी प्रॉब्लम कभी नहीं था। आर्टिकल 370 जो था वो कश्मीर का प्रॉब्लम नहीं था, वो भारत का प्रॉब्लम था।
बिल्कुल।
तो इसलिए हर भारतीय वासी उनको चाहता था। तो ऐसा ही ये जो है ये एक पाकिस्तानी या सिंधी हिंदू का प्रॉब्लम नहीं है, ये उनके ऊपर वहाँ पे अत्याचार इसीलिए हो रहा है क्योंकि वो हिंदू है। और यहाँ पे उनका एग्जाम नेग्लिजेंस कर रहा है ये सब ऑर्गेनाइजेशन और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस जो भी है वो भी क्योंकि वो हिंदू है। तो हम ये एक पूरा हिंदू समाज का ये इश्यू है, और जितना भी सेक्युलर है उनका भी ये इश्यू है, क्योंकि वो तो बोलता है कि हर किसी एक ही जैसा होना चाहिए। आप भी बात करना चाहिए इनके बारे में, जो दलित भाई बहन है वो भी बात करना चाहिए क्योंकि ये दलित है,
हम्म। हम्म।
है ना। तो पर कोई बात नहीं कर रहा है, तो हम इसीलिए you know इतना इतना हो सकता है उतना इनके लिए काम कर रहे हैं।
तो पाकिस्तान का जो परिवार आ रहा है, जो अभी चर्चा हुई हमारी कि एवरेज जो फैमिली साइज़ है वो सात लोगों की है और जो एवरेज उनके पास पैसा होता है वो लगभग चार हज़ार है।
हाँ जी, हाँ जी।
सात लोगों को दूसरे देश में जा कर के सर्वाइव करना, तो आपके पास कुछ खाने को है ना, आपके पास रहने को है ना, आपके पास पहनने को है ना, आपको कोई जानता है ना, कोई आपको हेल्प करने वाला है। तो चार हज़ार रुपये में सर्वाइव करना बहुत ही टाइट सर्वाइव करे तो एक सप्ताह से ज़्यादा तो वो चल नहीं सकता। तो इसमें जो समस्याएं आती है वो किस किस तरह की समस्याएं आती है, आपको फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस भी है तो वो कुछ जो एक्सपीरियंस रहे हैं उसको थोड़ा सा कीजिए।
नहीं, बहुत सारा होता है भैया, बहुत सारा होता है। क्योंकि जब हम, हम, हम हमारा टीम से या हम जब वाघा बॉर्डर जाते हैं रिसीव करने के लिए, तो नॉर्मली हम क्या करते हैं कि जो परिवार हमको ऑलरेडी यहाँ पे पता है तो उनका परिवार से कोई आ रहा है तो हम तभी सपोर्ट करते हैं। जो जिनको हम कभी उनका कुछ पता भी नहीं है तो हम ज़्यादा काम नहीं करते एक्चुअली। जो कैसे भी वो उनका लिंक होना चाहिए, नहीं तो क्योंकि हमको पता नहीं है वो कौन है, तो इसीलिए हम ज़्यादा काम नहीं करते हैं हम, है ना।
हम्म
तो मैं उनको भी देखते रहता हूँ हमेशा कि वो ऐसा आता है, उनको पता भी नहीं है कौन है कहाँ है, और हम कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि वो इंटेलिजेंस का इश्यू हो सकता है, हमारे लिए नहीं देश के लिए, तो पता भी नहीं ना कौन क्या है। तो इसीलिए मैं देखता हूँ कि जब वो आएंगे, अगर उनका पास कोई नहीं है तो वो तो हम इमेजिन भी नहीं कर सकता उनका जितना प्रॉब्लम हो सकता है। और जिनके लिए कोई है जैसा हम हैं, और बहुत जितना भी परिवार यहाँ आता है तो उनके लिए क्या होता है कि जैसा मैंने बोला, ज़्यादा से ज़्यादा उनका ऑलरेडी रिश्तेदार या दोस्त कोई ना कोई यहाँ पे होता है, और वो उनके लिए ऑलरेडी थोड़ा अरेंजमेंट करके रखता है, थोड़ा घर या उनके घर में रह- रहने का। अभी मेहसाना है, राधनपुर है गुजरात में, वहाँ बहुत सारा परिवार आता है।
हम्म
हमारा दिल्ली कैंप में बहुत लोग आके थोड़ा दिन रह के वहाँ पे वापस चले जाता है। तो एक थोड़ा इकोसिस्टम है, अ, अभी अभी बिल्ड हो गया है, और बहुत सारा इसमें काम भी करते हैं ऑलरेडी, तो उनके उनके आधार से भी बहुत लोग आते हैं।
ओके।
तो ऐसा है कि अ, तो वो थोड़ा इकोसिस्टम है, तो इस इसी का वजह से थोड़ा ठीक है, पर फिर भी चार हज़ार पकड़ के तो कोई उसके ऊपर भी नहीं डाल सकते उनको, है ना।
हम्म
तो हम बहुत लोग को सपोर्ट करते हैं, ये पंद्रह हज़ार ऐसा कुछ भी दे के थोड़ा घर बनाने के लिए ऐसा हम सपोर्ट करते हैं।
हम्म
ग्रोसरीज जिनको भी चाहिए वो भी देते हैं।
हम्म।
और ऐसा ही बहुत सारा you know एक तीन चार अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस भी है जो भी सपोर्ट करता है। तो उनका सबके सपोर्ट के साथ थोड़ा कुछ चल रहा है, पर बहुत मुश्किल जीवन चल रहा है उनका।
अच्छा, जो
खाना नहीं है, मुझे बहुत लोग पता है जिनके पास खाना ही नहीं है।
हम्म।
जो, जो भी हमारा संपर्क में आता है तो हम क्लियर करते हैं उनको, वो अलग बात है, पर हमारे संपर्क आने से पहले तो था ऐसा, है ना।
हाँ।
जैसा अभी मान लो कि जैसलमेर में पूरा घर तोड़ा दिया, तोड़ा गया था, जैसलमेर में थोड़ा पूरा घर तोड़ा गया था एक कैंप में, है ना।
हम्म।
तो उस कैंप में तोड़ने के बाद उनको दूसरा जगह दे दी गया, क्योंकि हिंदू सब मिलके बहुत अच्छा सा आवाज़ उठाया था, वो हिंदू के लिए एक अच्छा सा विजय था वो नया लैंड देना। तो वो लैंड देने दे, दे लैंड तो दे दिया, अभी घर तो तोड़ दिया, वो कहाँ पे रहेंगे, लैंड में क्या करेंगे वो?
हम्म।
ना पानी, ना बिजली, ना खाना, ना पैसा,
हम्म। हाँ हाँ।
है ना। तो जब हम गए थे वो कैंप में, आप सोच भी नहीं सकते विपिन भाई, जो आ, ये जो कॉट होता है ना, कॉट, तो वो कॉट को जहाँ पे सूर्यदेव है उस तरफ कॉट को रख के उसके नीचे वो बैठते थे, कि वो गर्मी नहीं ले पाते थे।
हम्म।
अगर ज़्यादा बीच में आ गया तो, तो दो दो कॉट ऐसा रख के उसके नीचे बैठता है। मेरे पास बहुत सारा फोटोज वीडियोस भी है, मैं भी वहीं से रहा उन, उन लोग के साथ, है ना।
हम्म।
तो ऐसा, ऐसा जीवन था उनका, पानी नहीं था, खाना नहीं था, ग्यारह दिन हो गया था। तो हमने गया था, तो विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स हमने पानी दिलवाया, विद इन फोर्टी एट आवर्स तीस दिन के लिए ग्रॉसरीज दिलवाया सबको, ताकि उसको पानी और खाना मिल गया, है ना।
हम्म।
और उसके बाद हमने जल्दी से जल्दी उन खुद बहुत कष्ट किया है वो सब भी, हमने भी लेबर काम बहुत काम किया है उसमें, हम खुद करते थे पूरा, हम भी मिलके उसके साथ पत्थर उठाते थे, काम करते थे, घर बनाया था। तीस दिन में हमने ऑलमोस्ट थर्टी नाइन फोर्टी ऐसा मैंने बनाया है। बहुत सपोर्ट आया था उस समय, हमारा क्रिएटली ऑर्गेनाइजेशन है, अलग अलग लोग बहुत सपोर्ट किया था उस समय वो तीस दिन के लिए।
अच्छा अच्छा।
तो हम सब मिलके इतना अच्छा सा घर बना दिया, है ना।
अच्छा अच्छा।
तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि वो ग्यारह दिन उसका ज़िंदगी कैसा था।
बिल्कुल बिल्कुल, वो तो बहुत मुश्किल वाला जीवन था।
हाँ, ऐसा ही हर चीज़ को। जब हम गए थे वो तो ऐसा रो रहा था, आ, और मेरे पास बहुत सारे वीडियोस भी है जो वो बोल रहा था कि हमारा बच्चे तो मर ही जाएंगे अभी, हम पूरा वहाँ पे सब कुछ छोड़ के धर्म के लिए भारत बोल के यहाँ आए हैं और हम हमारा बच्चे मर रहे तो क्या मतलब है हमारा ये, ऐसा पूछता था मुझे।
बिल्कुल। अच्छा, जो विस्थापन का जो सबसे मूल कारण है, जो डिसाइड करते हैं कि अब हमें यहाँ से छोड़ करके जाना ही है, वो मूल कारण क्या है?
हम्म। मूल कारण तो एक है कि हम हिंदू हैं, तो उसके इसीलिए हमारे ऊपर हर तरीका का अत्याचार होता है, वो हर सिस्टम में होता है। हमारा औरत काम के लिए जाना है तो एक तरफ का टॉर्चर होता है, हमारा बच्चे कोई कोई भी बिजनेस शुरू करना है तो हमारा रिसर्च में ये क्लियर था कि सिक्सटी परसेंट लोग बोला था कि वो कभी वो बिजनेस करने के लिए सोच भी नहीं सकते थे वहाँ पे खुद का, तो मतलब इतना दबाव रहता था उसके ऊपर। और हमारा हमारा बच्ची को इतना सारा बच्ची को ग्यारह साल तेरह साल चौदह साल बच्ची को वो इतना सारा किडनैप होता है कि हर दिन दो तीन तो न्यूज़ आते रहता है हमारा। वो बस हाँ ये बात है कि कोई कवर नहीं करता उसको, पर वो न्यूज़ तो आते रहता है, है ना। तो ऐसा इतना अत्याचार होता है और वो बस धर्म बचाने के लिए और बच्ची को बचाने के लिए यहाँ आ रहा है, बच्चों का फ्यूचर के लिए और धर्म के लिए यहाँ आ रहा है।
हम्म।
और मेरे लिए आ, ये सौभाग्य है कि उनका सेवा कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे लिए पूरा दुनिया में जो भी हिंदू है, जितना भी हिंदू है, इससे स्ट्रांग हिंदू नहीं है,
हम्म। अच्छा, जी जी।
क्योंकि ये आ, खाली पेट ही नहीं, रेप्स, मर्डर्स, धमकी, टॉर्चर, मैनिपुलेशन, सब कुछ सहन के भी वो हिंदू है। तो अगर हम भारत और हिंदू एक होके अगर इनको हम एक पुनर्वास का एक रास्ता दिखाया तो इतना मजबूत बनेगा हमारा देश के लिए और हमारा धर्म के लिए कि हम सोच भी नहीं सकते, फ्यूचर सेफ होगा और भी अच्छा सा।
बिल्कुल। अच्छा, एक बात आपने कही थी, refugee status for pakistani hindu, ये क्या है?
हाँ जी, जो पुनर्वास है, जो जैसा अभी भारत जो है वो पार्टी नहीं है, जो 1951 रेफ्यूजी कन्वेंशन है है और 1967 प्रोटोकॉल है, जो जिन जो बहुत सारा देश फॉलो करता है उनको एक रेफ्यूजी को कैसा पुनर्वास देना है उसका देश में, शरणार्थी को कैसा उनका देश में देना है, पर हम उसका सिग्नेटरी नहीं है और हम होने का ज़रूरत भी नहीं है अभी, क्योंकि हमारा खुद इतना बढ़िया सिस्टम्स है हमारा और हम खुद इतना मजबूत है, हम खुद एक सिस्टम, नया सिस्टम बना सकता है, है ना। तो उसी में ये सिस्टम है कि जब वो आ रहा है चार हज़ार पकड़ के, तो उनको सम्मान से एक डिग्निटी, राइट टू डिग्निटी जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन में हम बताते हैं, उसमें उनको कैसा आ, उनको वो डिग्निटी दे।
हम्म।
तो हम क्या बोल रहे हैं कि जब वो आएंगे तो पहला उनको एक्नॉलेज तो कीजिए कि हाँ आपने एक रिलीजियस प्रोसिक्यूशन से के से गुजरे थे हम आप, तो उनको एक रेफ्यूजी कार्ड दे देंगे, उन कार्ड से उनका एक आइडेंटिटी बन जाएगा।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो हम भारत और हमारा डिपार्टमेंट भी उनको अच्छा सा you know tackle कर सकता है कि यहाँ आप कहाँ हो, क्या है क्या है, वो पूरा हो जाएगा। उसके बाद उसके अंदर ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स में जो हम रोटी कपड़ा मकान जो हम बोलते हैं, तो वो तीन बस हम मांग रहे हैं, एक छः महीना के लिए एक रहने के लिए जगह, और छः महीना के लिए राशन, और बच्चों के लिए पढ़ाई और हेल्थ केयर सिस्टम मांग रहे हैं, बस कुछ नहीं, बस इतना बस है उनके लिए अभी।
अच्छा। हम्म।
और अभी ये कुछ नया नहीं मांग रहे हम, जो अभी ईलम तमिल जो तमिलनाडु श्रीलंका से आया है उनके लिए तो हमारा मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल्स के अंदर एक सेपरेट रिहैबिलिटेशन डिपार्टमेंट ही है, जिसे इतना इतना मजबूत काम करता है, वो करना भी चाहिए क्योंकि वो उनका ज़रूरत है बहुत, तो इनका भी ज़रूरत है।
और एक कार्ड ऐसा देने के लिए अभी जो टिबेट से हमारा बुद्ध बुद्धिस्ट आता है तो वो दैट वो भाई बहन के लिए तो हम एक ट्रैवल कार्ड ही देते हैं जिनसे वो यूएस भी जाके पढ़ सकता है।
हम्म हम्म
तो एक कार्ड देना, ये सब इतना हमारा इतना मजबूत कंट्री है, ये सब बहुत छोटा चीज़ है।
अच्छा अच्छा।
पर क्या है कि बस कोई ना कोई इसके ऊपर बात कर बातचीत शुरू कर दिया तो मुझे उम्मीद है कि ये ज़रूर हमारा गवर्नमेंट एक्सेप्ट करेंगे।
अच्छा, यानी अब कहने का मतलब है कि कुछ हमें नया नहीं करना है। ऑलरेडी हम अ, जो तमिल श्रीलंका से विस्थापित होकर के तमिल आए उनके लिए कर चुके हैं, जो तिब्बत से दलाई लामा के साथ उनके आए उनके लिए कर चुके हैं, तो हमें वही इनके लिए भी करना है।
हाँ। हाँ, करना ही है, क्योंकि अभी नहीं कि यंग नहीं किया तो क्या हो जाता है कि और भी ये नंबर्स कम होते जाएंगे वहाँ पे।
जी जी।
जैसा अभी एग्जाम्पल आप भूटान से, जब हमारा हिंदू को भूटान से भगा दिया, जो पूरा दुनिया बोलता है कि भूटान इतना सुंदर और इतना प्यारा देश है, तो वहाँ पे तो 1991 में हंड्रेड थाउजेंड एक लाख हिंदू को भगा दिया।
हम्म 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 हम्म
आपको पता है एक हिंदू को भी भारत आने के लिए नहीं मिला था।
अच्छा अच्छा।
मतलब ये ये तो मुझे शर्म की बात लगता है कि एक हिंदू को हमारा बगल का देश भगा दिया और वो यहाँ नहीं आ रहा है।
हम्म अच्छा अच्छा। ये जो रिफ्यूजी स्टेटस है जिसकी आप मांग कर रहे हैं, और जो सरकार ने सीएए कानून लाया, तो इसमें क्या कुछ इंटरकनेक्शन भी है?
सीएए जो है वो सिटीजनशिप का है और ये जो है ये पुनर्वास का है, तो ये परफेक्टली सिंक भी हो सकता है।
हम्म
एक जैसा अभी सीएए मैं जैसा बोला हूँ, सीएए जो है वो शांति देता है कि क्लैरिटी देता है, हाँ इतना दिन हम रहेंगे तो ये मिल जाएगा हमको, अभी क्लैरिटी है, तो वो उनको बहुत बहुत शांति देने वाला है।
बिल्कुल।
और जो पुनर्वास का जो है ये जो है ये उनको रिस्पेक्ट देंगे,
हम्म अच्छा अच्छा।
इज्जत देंगे कि हाँ आप आए थे और हम हैं आपके लिए और हम आपको सम्मान से भारत के अंदर ले रहे एक पुनर्वास प्रोग्राम के तरफ से।
बिल्कुल।
तो ये आ जाएंगे एक छः महीना में, थोड़ा वो सेटल हो जाएंगे, सेट हो जाएंगे, उसके बाद काम करने लगेंगे। जो हमारा आत्मनिर्भर भारत का जो नारा है उसमें वो शामिल हो जाएंगे। और उसके बाद सी ए में स्लोली वो एप्लीकेशन जो भी अभी अभी तक एग्जैक्टली नहीं पता है कैसा होगा वो, अभी मार्च में भगवान की कृपा से वो आ गया, आ, तो उसके अंदर ये इसको एसिमुलेट करके हो जाएगा, एक एक साफ रास्ता हो जाएगा उनके लिए।
हम्म हम्म। अच्छा, एक चीज़ मैं यहाँ पे <coughs> पूछना चाह रहा था कि पाकिस्तान एक एनिमी कंट्री है, तो वहाँ से जो विस्थापित होकर के आ रहा है उसके साथ एक प्रिकॉशन तो लेना ही पड़ेगा।
हाँ जी। हम्म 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 हम्म
तो अगर उसके आते ही हम रिफ्यूजी का स्टेटस दे दें तो हो सकता है उसमें आईएसआई द्वारा प्लांट किए हुए कुछ लोग भी हो सकते हैं, तो उसको थोड़ा कैसे?
हम्म। नहीं, ये जो आता है वो तो ऑलरेडी भारत वीज़ा दिया तो ही आता है।
हाँ
भारत वीज़ा एक आईएसआई एजेंट को थोड़ी देंगे।
हम्म।
और वो हिंदू है और यहाँ पे रिलेटिव्स है, वो रहने के लिए कुछ ना कुछ जगह है, वो सब एक चीज़ है वो।
ओके।
और दूसरा है अगर ऐसा कोई आया भी थी, हमारा इंटेलिजेंस और हमारा रॉ और हमारा देश अभी इतना मजबूत है सिक्योरिटी में, आ, ऐसा निकाल के फेंक देंगे, मुझे ऐसा लगता है।
हम्म।
हम बहुत स्ट्रांग है, हम इसमें अभी कमज़ोर नहीं सोच सकता है, जैसा बोल रहे हैं हम अभी नया देश है।
हम्म।
तो मुझे तो पूरा उम्मीद है कि ऐसा ऐसा तो नहीं होगा, अगर हो गया तो भी हमारा इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट आराम से वो टैकल कर सकता है।
बिल्कुल।
और ये रेफ्यूजी कार्ड देने से उसको सिटीजनशिप, एक्चुअली इससे क्या होता है कि उनको आप उनको अभी ट्रैक कर सकता है।
हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा।
आप एक कार्ड दिया, वो उसका फ़ायदा उठा रहा है, आप उन उन्होंने जो कैंप में बिठाया वहीं पे रह रहा है, उन आप खाना आपको तो पता ही है एग्जैक्टली वो कहाँ है क्या है अभी।
हाँ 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 हाँ। हम्म। हम्म।
और भी अच्छा सा आपको इधर उधर घूमने के लिए ज़रूरत ही नहीं है, ये कहाँ गया, कौन है, कहाँ से आया, एक ट्रैकिंग भी हो जाएगा उसमें।
हाँ हाँ। यानी आपके अनुसार जो एक सम्मानपूर्वक जीवन जीने का जो फर्स्ट स्टेप है, उनको एक रिफ्यूजी स्टेटस दिया जाए, जो हमने श्रीलंकन तमिल को दिया था और जो दलाई लामा के साथ जो तिब्बत तिब्बत से आए थे उनको दिया था।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, करेक्ट।
जी जी। अब एक जो इसमें स्टेटस आता है, एक बार सी ए लागू हो गया तो क्या इम्पैक्ट आप देख रहे हैं जो विस्थापित होकर के हिंदू परिवार आए हुए हैं पाकिस्तान से, क्योंकि इसमें भी एक एक डेडलाइन है, इस डेट से पहले आए होंगे तब उसको ले, तो उसके बाद जो आए हैं उसका और जो आगे फ्यूचर में आएंगे उसके लिए।
हम्म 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 हम्म। तो वो अभी अमेंडमेंट्स आगे जाके होंगे ऐसा हम सोच रहे हैं, पर जैसा मैंने बोला वो बहुत शांति देने वाला चीज़ होगा वो सी ए तो, क्योंकि अभी बहुत कंफ्यूज्ड है।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
मुझे बहुत सारा लोग पता है जो सत्रह साल अठारह साल से भारत में हैं और जोधपुर या अलग अलग प्रदेश में है, जिनको अभी तक सिटीजन नहीं बन पाया उन्होंने, तो उन सब के लिए एक you know शांतिपूर्वक एक चीज़ हो जाएगा ये।
हम्म हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा। अब ये तो चर्चा हो गई, अब हम आते हैं जो दिल्ली में जो विस्थापित हिंदू परिवार आ रहे हैं, जहाँ पे आप भी काम कर रहे हैं, तो उसमें किन किन क्षेत्र में आपका प्रोजेक्ट चल रहा है, काम कर रहे हैं?
नहीं, ऐसा काम तो जहाँ पे भी चाहिए, जहाँ भी अभी यहाँ पे पाँच छः मेन कैंप्स है, तो हमने हर कैंप में काम कर चुका है।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
और जितना भी हमको, जैसा अभी आदर्श नगर में इलेक्ट्रिसिटी नहीं थे तो वहाँ पे सोलार लाइट का काम किया है, सिग्नेचर ब्रिज के नीचे भी हमने काम किया है जो कैंप है।
हम्म हम्म।
तो जहाँ पे भी जितना भी काम चाहिए उतना हम किया है और अभी आगे भी करते जाएंगे।
हम्म।
और बहुत सारा परिवार आते रहता है तो उनको सपोर्ट देना, जैसा मैं बोल रहा हूँ पंद्रह हज़ार हमने पहला देते हैं थोड़ा कच्चा घर बनाने के लिए, और उसके बाद ग्रोसरीज जो भी चाहिए दो तीन महीना के लिए राशन देंगे। तो जो अभी गवर्नमेंट से हम पॉलिसी का तरफ से हम मांग रहे हैं वो ऑलरेडी हम छोटा तरीके से कर रहे हैं, पर जब गवर्नमेंट उसी काम को आगे लेके जाएंगे तो और बढ़िया हो जाएंगे।
दिल्ली में कहाँ कहाँ पे पाकिस्तानी रिफ्यूजी आए हैं?
जैसा अभी आदर्श नगर में एक कैंप है, सिग्नेचर ब्रिज के नीचे एक है, मजनू का टिल्ला में भी एक है, और भाटी माइंस में एक है, और सेक्टर ग्यारह में एक है, ऐसा थोड़ा फैला हुआ है।
अच्छा। हम्म। अच्छा तो एस्टिमेटेड अभी कितने हैं जो विस्थापित होकर के आए हैं?
नहीं, ऐसा विस्थापित तो अभी पूरा भारत में 400 से ज़्यादा कैंप है।
अच्छा।
जम्मू से लेकर वो आप 1971 से आप लेंगे ज़्यादा तो अलग अलग है, बहुत सारा है।
अच्छा अच्छा।
हम्म।
तो मतलब पूरे दिल्ली, पूरे मतलब देश भर में चार सौ से ज़्यादा सेटलमेंट है जिनका जीवन अभी अधर में है, कहाँ है, कहीं है, कुछ भी मतलब कम्प्लीटली अनसर्टेनिटी उनके साथ है।
400 से ज़्यादा सेटलमेंट है। हाँ हाँ हाँ। हम्म। अनसर्टेनिटी है, सिटीजनशिप नहीं है तो उनका बहुत टेंशन है उनका।
हम्म।
तो जैसा मैंने बोला वो शांति देगा, और अगर ये रेफ्यूजी पॉलिसी हम उसके तरफ से हम किया तो उनको थोड़ा रेस्पेक्ट और डिग्निटी भी मिल जाएगा।
अच्छा, जो दिल्ली में जो कैंपों में रह रहे हैं बच्चे, तो उनके एजुकेशन वगैरह, स्वास्थ्य वगैरह को लेकर के जो समस्याएं आ रही हैं वो किस किस टाइप की है?
ये पहला आधार कार्ड का ज़रूरत पड़ता है, तो जब तक आधार कार्ड मिलेंगे वो आने के बाद तब तक तो वो स्कूल नहीं जा पाएंगे। आ, उसके बाद भी कई कई स्कूल्स जो है वो प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है, पर हम जब जा के बात करेंगे हमारा टीम्स जितना भी है तो नॉर्मली वो सपोर्ट करता ही है। और आ, हमारा गवर्नमेंट आने के बाद भी 2014 दिसंबर में ही एक नोटिफिकेशन दिया था कि सब बच्चों को आधार कार्ड मिलने के बाद स्कूल में अलाउ करना चाहिए, तो वो भी है, बहुत सपोर्ट करता है वो भी चीज़। पर क्या है कि आधार कार्ड जो है 182 डेज़ के बाद मिलना चाहिए, पर जैसा बहुत सारे जगह में वो नहीं मिलता है। पर बहुत सारा कैंप है, जैसा कर्नावती अहमदाबाद में भी एक दो कैंप है जो मुझे खुद पता है, जहाँ पे डेढ़ साल दो साल हो गया और उनको आधार कार्ड नहीं मिल रहा है, क्योंकि उनका एड्रेस भी नहीं है, वो बस कहीं पे कैंप में रह रहा है, कभी झोपड़ी में रह रहा है, तो एड्रेस नहीं है तो आधार कार्ड नहीं मिल रहा है उनको।
दिल्ली में एक चीज़ तो एस्टिमेटेड कितने विस्थापित हिंदू परिवार हैं या संख्या कितनी होगी, और अपना कौन कौन से प्रोजेक्ट अभी चल रहे हैं?
तो तो हमारा तो अभी मेन प्रोजेक्ट चल रहा है, डिजिटल लैब्स चल रहा है। तो हम अभी जैसलमेर और अरुणाचल प्रदेश में ओपन किया है, इनाग्रेट किया है। तो मेन हमारा मकसद यह है कि जो हमारा बच्चे पाकिस्तान से आ रहा है, और जैसा हमने इतना डिस्कस किया है कि उनका क्या-क्या कष्ट वो गुजर रहा है, तो उनसे क्या है कि उनको ऐसा कभी नहीं लगना चाहिए कि हमारा पास पैसा नहीं है, हमारा पास कुछ फैसिलिटीज़ नहीं है, इसीलिए हम कुछ नहीं बन पाए। तो इसीलिए दुनिया में जितना भी कोर्सेस है और वो सब हम उसके सामने लेके आ रहे हैं वो डिजी लैब का थ्रू। तो वो हमने ऑलरेडी दो शुरू किया है, वो अभी तीन महीना से तीन महीना हो गया, अभी एक केस स्टडी बन गया। तो अभी दिल्ली में जितना भी हमारा कैंप है यहाँ पे, वहाँ पे भी वो स्टार्ट करने के लिए हम देख रहे हैं। और ये क्या है कि दिल्ली में जितना आप पूछ रहे हैं ना, जितना लोग हैं तो वो ऊपर नीचे होते रहता है हमेशा, क्योंकि अभी जैसा अभी आदर्श नगर कैंप आप ले लीजिए, 154 फैमिली से ऐसा कुछ है अभी। आप दस दिन पहले देखेंगे तो 145 थे, है ना। और आप थोड़े दिन के बाद और कम हो जाएंगे क्योंकि बहुत लोग यहाँ से फिर मेहसाना चले जाएंगे या कहीं और चले जाएंगे। तो एक ट्रांसिट एरिया बन गया है।
अच्छा।
और जो कराची या वहाँ से आया है, सिटी से आया है, वही पसंद करता है दिल्ली में रहने के लिए, और बाकी सब लोग तो उनको हवा चाहिए।
अच्छा।
तो जैसा अभी भील आएंगे तो ज़्यादा राजस्थान में रहने के लिए इंटरेस्ट दिखाएंगे, और गुजराती जो कम्युनिटी है सिंध प्रोविंस में, अगर वो आएंगे थारपारकर डिस्ट्रिक्ट उस साइड से, तो वो मेहसाना, राधनपुर या मोरबी, राजकोट, कर्नावती वहाँ जाने के लिए इंटरेस्ट दिखाता है। तो उसके हिसाब से हम मदद करते हैं लीगली।